चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है, जिसका नाम है क्या सुना है इसका नाम? isomerism बोलते हैं इसको। isomerism में तीन हिस्से हैं। आइए जरा बेटा, pyq करवा दिए, पिछले दस साल के जितने आईयूपीएसी में आए थे सारे हो चुके हैं तुम्हारे, ठीक है। आइए जरा isomerism की बात करें तो आप जानते हैं इसमें स्ट्रक्चरल, स्टीरियो और एक कंफर्मेशन होता है। स्टीरियो में दो पार्ट होते हैं, ज्योमेट्रिकल, ऑप्टिकल। एक एक करके अपन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए isomerism की बात करें तो बेसिक डेफिनेशन सबको पता होगी वैसे, लेकिन एक बार फिर बता देता हूं। isomerism ऐसा फिनोमेना है कि जहां पर मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम होते हैं, ठीक है, और एक से ज्यादा कंपाउंड में कोई पर्टिकुलर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला एग्जिस्ट करता है, उसको अपन isomerism बोलते हैं, ठीक है। तो यही लिखा हुआ है, the phenomena of existence of two और more compound possessing the same molecular formula. Molecular formula same होगा बट डिफरेंट प्रॉपर्टीज होंगी उसकी, है ना। इसी फिनोमेना को हम isomerism बोलते हैं और उन कंपाउंड को आपस में आइसोमर्स बोलते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कौन कौन आपको पढ़ने हैं, स्ट्रक्चरल, स्टीरियो और कन्फर्मर्स। स्टीरियो में अपन दो पढ़ेंगे, ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल। स्ट्रक्चरल में कौन कौन से पढ़ने हैं अपने को? Chain, position, metamerism, functional, tautomerism. Ring chain आप छोड़ने को छोड़ सकते हो, लेकिन एक एग्जांपल अपन देख लेंगे, ठीक है, एक एग्जांपल हम देख लेंगे, ठीक। तो आइए जरा हम शुरू करने जा रहे हैं चेन isomerism. क्या होता है भाई साहब चेन isomerism की अगर मैं बात करूंगा तो क्या कहानी है इसकी? कहानी ये है कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होगा और पेरेंट चेन जो है वो डिफरेंट होती है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम और पेरेंट चेन डिफरेंट, उसको बोलते हैं चेन आइसोमर। जैसे मेरे पास चार कार्बन की चेन है, तीन की चेन के साथ एक ब्रांच लगा दूं, ठीक है। तो अगर चार कार्बन की चेन है, ध्यान से देखो जरा, मैं अगर इसकी नंबरिंग करूं तो ऐसे करूंगा, यहां मैंने तीन की चेन कर दी, क्या इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है सी फोर एच टेन? क्या इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है सी फोर एच टेन? क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, एक की चेन चार कार्बन की है और एक की तीन कार्बन की है, तो ये आपस में चेन आइसोमर हो गए, ठीक है, ये आपस में चेन आइसोमर हो गए। या आप इसको एक ट्रिक होती है मैजिक नंबर वाले ट्रिक से भी कर सकते हो, चेन और पोजीशन में अंतर बताना होता है। अगर मैं इसका मैजिक नंबर लिखूं तो कैसे लिखा करते हैं मैजिक नंबर? मेन चेन में चार कार्बन, कार्बन की ब्रांच एक भी नहीं तो जीरो फोर्टी। मेन चेन में तीन कार्बन, कार्बन की ब्रांच एक है तो थर्टी वन। अगर आपके मैजिक नंबर डिफरेंट होते हैं तो सी आई होता है, और अगर सेम होते हैं तो पीआई होता है, जो कि अगला वाला आने वाला पोजीशन आइसोमर है ना। तो इस तरीके से अपन देखा करेंगे। डायरेक्ट भी आप देख सकते हो, जरूरी नहीं कि मैजिक नंबर लगाओ। मेन चेन में डिफरेंस आ जाए, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, चेन आइसोमर होंगे, ठीक है। पोजीशन की बात कर लेते हैं। पोजीशन आइसोमर की क्या कहानी है, जरा ध्यान से देखें जरा। इनका कहना है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है। देखो कोई भी आइसोमर हो, कोई भी आइसोमर हो, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए। देखो आइसोमर शब्द में ही छिपा हुआ है, आइसो मींस सेम और मर मींस पार्ट, है ना, या टाइप ऑफ कंपाउंड। तो same type of compound same molecular formula के अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा but different position of branch या फिर फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड भी इंक्लूड कर सकते हो, क्योंकि ये भी फंक्शनल ग्रुप की कैटेगरी में रखे जाते हैं, डबल और ट्रिपल, ठीक है। डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड फंक्शनल ग्रुप की कैटेगरी में भी रखे जाते हैं। जैसे, जैसे एक सवाल आपके सामने लिख रहा हूँ, एक ये लिखा हुआ है और एक ये लिखा हुआ है, क्या ये आपस में पीआई है बताएँ? एक ये लिखा हुआ है, एक ये लिखा हुआ, बताओ क्या ये पोजीशन आइसोमर है आपस में ये दोनों? चेक करेंगे, वन टू थ्री फोर, चार कार्बन की चेन, यहाँ पर वन टू थ्री फोर, चार कार्बन की चेन, तो चेन सेम हो गई। अब देखो जरा OH की पोजीशन में परिवर्तन आ गया, चेंज आ गया, पहले वन पे लगी थी अब टू पे लगी है, और अगर ये दोनों पोजीशन चेंज हो चुकी हैं तो ये क्या हो जाएँगे बेटा, पीआई। देखो OH की पोजीशन चेंज हो गई बेटा, OH की पोजीशन चेंज हो गई, ठीक है। यहाँ आ जाओ, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ठीक है, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये four. Main chain same carbon की है, बस डबल बॉन्ड की पोजीशन चेंज हो गई, तो ये क्या हो गए, पीआई हो गए। ऐसे आप देख लो, डायरेक्ट देख सकते हो, किसी की इच्छा नहीं सर हम मैजिक नंबर से देखेंगे, आओ देख लेते हैं। मेन चेन में चार कार्बन, कार्बन की ब्रांच कितनी है, एक भी नहीं बेटा, कार्बन की ब्रांच देखते हैं, ओएच नहीं देखते, कार्बन की ब्रांच कितनी है, एक भी नहीं, तो फोर्टी, और यहाँ भी फोर्टी, तो ये क्या होगा पीआई, यहाँ भी फोर्टी आएगा और यहाँ भी फोर्टी आएगा, ये क्या हो गया पीआई। तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होना चाहिए, ठीक है। पोजीशन अलग हो जाए, पोजीशन चेंज हो जाए, डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, या ऐसे फंक्शनल ग्रुप जिनमें कार्बन नहीं होता है, ठीक है। क्लियर है एकदम। एक सवाल में लोग फंसते हैं, वो मैं करवा देता हूँ, हो सकता है कई लोगों ने पहले देख रखा हो इस टाइप का सवाल। जैसे चेन और पोजीशन पढ़ने के बाद इस सवाल में थोड़ी गलती हो जाती है लोगों से, वो ये देखने लगते हैं कि सर साइनाइड की पोजीशन चेंज हो गई, लेकिन यहाँ देखने वाली बात यह है कि साइनाइड जो है वो कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप है, तो ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स आएगा, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव आएगा। तो यहाँ चेन ही अलग हो गई, और चेन अलग हो गई तो ये क्या हो जाएँगे, सी आई हो जाएँगे। बस मॉलिक्यूलर फॉर्मूला देख लो, सही है क्या, एक दो तीन चार पाँच छह सात कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छह सात कार्बन, एक नाइट्रोजन, सही है, ठीक है।
क्लियर है? और अगर आप इसको मैजिक नंबर से करना चाहते हो, सर मेन चेन में छह कार्बन, कार्बन की ब्रांच कितनी, एक ब्रांच बोलूँगा ना 61। मेन चेन में पाँच कार्बन, कार्बन की ब्रांच एक बोलूँगा, भले ही दो कार्बन की हो, एक ब्रांच बोलूँगा, भले ही दो कार्बन की हो, ब्रांच एक ही बोली जाएगी, और ये डिफरेंट है यानी कि सीआई हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है एकदम? ये कहानी है। माइटामेरिज्म की बात कर लें तो क्या होगा, बहुत सिंपल डेफिनेशन है। एक कोई ऐसा फंक्शनल ग्रुप होगा जो ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप की तरह काम करेगा। सर ये ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं? ऐसे फंक्शनल ग्रुप जिसके लेफ्ट और राइट साइड कार्बन की झमाझम चेन चले, लेफ्ट और राइट साइड कार्बन की झमाझम चेन चलेगी, उसको बोलते हैं अपन ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप। ठीक है, और उन्हीं के अराउंड पोजीशन चेंज होनी चाहिए। ठीक है, डिफरेंट अरेंजमेंट होना चाहिए। अब वो एक साइड भी हो सकता है, दोनों साइड भी हो सकता है। सर इसका मतलब क्या है एक साइड दोनों साइड का? मान लो मेरे पास कोई ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप ये लिखा हुआ है, ठीक है, ठीक है, ईथर लिखा हुआ है, ऐसे और भी हो सकते हैं, थायो ईथर हो सकता है, कीटोन हो सकता है, ठीक, थायो कीटोन हो सकता है। आपके काम का ये वाला ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आपका टू डिग्री अमीन हो सकता है, थ्री डिग्री अमीन हो सकता है, ठीक, आपका एस्टर हो सकता है। ऐसे ग्रुप जो लेफ्ट और राइट साइड कार्बन की चेन रखते हो, है ना, सल्फोनेट वगैरह हो सकते हैं ये ऐसे, ठीक, ये वाला काम का है आपके। तो मैंने आपसे ये बोला कि मान लीजिए मेरे पास यहाँ तीन कार्बन लिखे हुए हैं, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक, और मैंने यहाँ तीन कार्बन में इधर ब्रांच कर दी। अब ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप के किसी भी एक साइड डिफरेंट पोजीशन होनी चाहिए, ठीक है, डिफरेंट अरेंजमेंट होना चाहिए, ये देखना है हमें। चलो पकड़ो जरा, ये ब्रिजिंग फंक्शनल ग्रुप है जी सर, ये है जी सर, ध्यान से देखना, लेफ्ट साइड तीन कार्बन की स्ट्रेट चेन, यहाँ तीन कार्बन की ब्रांच लगा दी, तो किसी भी एक साइड चेंज हो गया, भले ही दूसरी साइड सेम हो। आप बोलोगे सर यहाँ कार्बन कार्बन सेम है, होने दो, होने दो, सेम होने दो, कोई दिक्कत नहीं है ना, सेम होने दो। यहाँ तीन कार्बन स्ट्रेट चेन में, यहाँ तीन कार्बन में ब्रांच है, किसी भी एक साइड चेंज हो जाए तो ये आपस में मेटामर कहलाएँगे। मान लीजिए मैं दोनों साइड चेंज कर देता, तब तो सोने पे सुहागा है, तब तो दोनों साइड चेंज होंगे, कोई बात नहीं। एक साइड भी चेंज होती तो चलता, यहाँ तो दोनों साइड ही चेंज कर दी, देखो यहाँ दो कार्बन कर दिए, यहाँ दो कार्बन कर दिए, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम, तो ये तो होना ही है मेटामर यार, ठीक है, ये वाला तो मेटामर होना ही है। क्लियर है? ठीक है, यो कहानी है। फंक्शनल आइसोमर की बात करें, बहुत आसान है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, फंक्शनल ग्रुप अलग होंगे। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, फंक्शनल ग्रुप अलग होंगे, इनको हम एफआई बोलते हैं। मैं कुछ इंपॉर्टेंट एफआई लिख देता हूँ। एल्कोहल का, ईथर आपको देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि हमेशा यही होता है, कोई दो डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप आ जाए मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए, वो आपस में एफआई होंगे। लेकिन ज्यादातर जो दिखते हैं वो लिख रहा हूं, एल्कोहल ईथर हो गया, एल्डिहाइड कीटोन हो गया, ठीक, एसिड एस्टर आपको दिखता है, कार्बोक्सिलिक एसिड और एस्टर यूजुअली दिख सकता है आपको। One degree, two degree, three degree amines आपस में फंक्शनल आइसोमर होते हैं, ठीक है। और आपको मिल सकता है डाइइन, आइन, ये फंक्शनल आइसोमर होते हैं, ठीक है। आपको मिल सकता है आरसीएन, आरएनसी, ये फंक्शनल आइसोमर देख-, देखने को मिल सकते हैं। ऐसे और भी बहुत सारे हो सकते हैं, कुछ कॉमन मैंने लिखे, ठीक है। जरूरी नहीं कि इनमें से ही कुछ आए, हो सकता है मान लो सवाल ऐसे बना दिया जाए आपके सामने कि मैंने बना दिया एक एसिड, ठीक है, ये बोला है और एक आपसे बोल दिया ये, एक दो तीन, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है, ऐसा लिखा है। अब आप बोलोगे सर एसिड का एस्टर तो दिख ही नहीं रहा, नहीं दिखने तो कोई बात नहीं। एसिड अगर है, देखो ये एसिड है फंक्शनल ग्रुप, यहां एल्डिहाइड आ गया और ईथर भी आ गया, भाई डिफरेंट हो गया ना, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, एक दो तीन चार कार्बन, एक दो तीन चार कार्बन, दो ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, बिल्कुल सेम है, है ना। तो अगर आपका फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट हो तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। टॉटोमेरिज्म की अगर हम बात कर लें तो इंट्रामोलिकुलर प्रोटॉन ट्रांसफर होता है यहां पर टॉटोमेरिज्म में। जैसे मान लीजिए कीटोइनॉल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कीटोइनॉल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मैंने ये लिखा है। टॉटोमर्स जो है वो डायनेमिक इक्विलिब्रियम में होते हैं। कैसे बनाना है, ऑक्सीजन को वन देंगे, इसको टू और इसको थ्री, थ्री से एच जाएगा वन पे, वन टू का वन, टू थ्री पर शिफ्ट करेंगे तो ये बनेगा C H three C O के साथ एच और यहां double bond C H two. इसका नाम होता है कीटो, इसको बोलते हैं एनॉल। और टॉटोमर आपस में फंक्शनल आइसोमर कहलाए जा सकते हैं। क्यों? ये कीटोन है और ये डबल बॉन्ड अल्कीन और ओएच अल्कोहल इनॉल है, ठीक है। तो ये आपस में फंक्शनल आइसोमर भी कहलाए जा सकते हैं। लेकिन यहां बात आती है कि टॉटोमेरिज्म एग्जिबिट करेगा कि नहीं, ठीक है, क्योंकि ये सवाल आपके एग्जाम में आ सकता है, टॉटो एग्जिबिट्स और नॉट, ये सवाल आपको मिल सकता है। तो कैसे चेक करोगे? अल्फा कार्बन जो है वो sp3 hybridise होना चाहिए और अल्फा एच होना चाहिए, ये आपको बेसिक कंडीशन देखनी है। लेकिन कभी अगर अल्फा कार्बन sp3 ना हो, है ना, अल्फा कार्बन कौन सा होगा, इसके रेस्पेक्ट में ये वाले कार्बन अल्फा कार्बन कहलाते हैं, यानी कि थर्ड वाला कार्बन अल्फा होगा। लेकिन अगर कभी थर्ड वाला sp2 आ गया तो फिफ्थ वाला एक बार चेक कर लेंगे, अगर फिफ्थ वाला sp3 है तो भी एग्जिबिट कर जाएगा, ठीक है, क्लियर है, ये कहानी है, समझे बात को। तो अल्फा कार्बन sp3 देख के आपको आंसर कर देना है। अगर अल्फा sp3 नहीं आ रहा है तो फिर आप आगे बढ़ेंगे। जैसे मैं आपको एग्जांपल के तौर पर बताता हूं, ऐसा लिखा है। आप बोलोगे सर इसका अल्फा कार्बन ये होगा, बिल्कुल सही बात है, ये भी होगा। सर ये दोनों ही sp2 हैं, तो आप देखेंगे अगला कार्बन, जैसे ये वन है, ये टू है, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव। अगर फाइव वाले पर दो एच आ गए और ये sp3 हो गया, यानी कि ये एग्जिबिट कर जाएगा। ठीक है, क्लियर है? डन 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 डन। तो ये ध्यान रखिएगा कैसे एग्जीबिशन हम चेक करते हैं। रिंग चेन की कोई जरूरत नहीं है, आवश्यकता है नहीं वैसे, लेकिन फिर भी अगर देखना चाहो देख लो। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, एक चेन होगा और एक रिंग होगी, है ना, एक चेन और एक रिंग होगी। अब कुछ स्ट्रक्चरल आइसोमर अगर आप पहले से ध्यान रख लोगे तो सवाल आसानी से बन जाएगा, बाकी आप बना तो सकते ही हो। बनाना अगर है, जैसे अल्केन के आपको यूजुअली सवाल मिल सकता है, जैसे C four H eight, C five H twelve, C six H fourteen, है ना। अगर इसको आपको बनाना है तो आप बना के भी चेक कर सकते हो, और अगर आपको इसको डायरेक्ट ध्यान रखना है तो डायरेक्ट ये है वन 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 दो तीन पांच नौ अठारह पैंतीस और पिचहत्तर, ये आइसोमर होते हैं इसके। जैसे सपोज आपको सी फाइव एच ट्वेल्व का बनाना है, ठीक है, सी फाइव एच ट्वेल्व का आपको एक बार ऐसे बना के दिखा देता हूं। सी फाइव एच ट्वेल्व का बनाना है तो आपको पता है कि इसकी ड्यू जीरो है, यानी कि सारे सिंगल बॉन्ड है, तो मैं पांच की चेन ले सकता हूं, एक दो तीन चार पांच। मैं चार की चेन में एक ब्रांच कर सकता हूं और तीन की चेन में दो ब्रांच कर सकता हूं। इस तरीके से आप बना सकते हो, ठीक है, अगर आपको बनाना है तो, ठीक है, ठीक है, तो ऐसे आप बना के चेक कर सकते हो। बाकी मैंने टेबल एक बना दी है, ठीक। कुछ सवाल अपन इसके कर लेते हैं। जैसे मान लो ऐसा कोई मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आ गया आपके सामने, ठीक है, कुछ रैंडम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपको दे दें तो आपको कैसे करना है, ठीक। जैसे सी फोर एच एट है तो आपको क्या करना है, डीयू निकालनी है सबसे पहले। डीयू क्या आएगी, C plus one minus H plus X minus N by two. सबसे पहले डीयू निकालेंगे। डीयू से पता क्या चलेगा बेटा, डीयू से पता चलेगा बनाना क्या है। जैसे डीयू बना गई तो मैं क्या बनाऊंगा, ऐसे कंपाउंड बनाऊंगा जो पाई बॉन्ड रखें, यानी कि अल्कीन देखेंगे, और ऐसे कंपाउंड बनाऊंगा जो साइक्लो अल्केन दिखें। क्यों, एक अगर डीयू है तो साइक्लो कंपाउंड होगा ना, साइक्लो अल्केन। तो मुझे अल्कीन और साइक्लो अल्केन बनाने पड़ेंगे सी फोर एच एट के। आइए जरा सी फोर एच एट में मैं क्या कर सकता हूं, चार की चेन में एक डबल यहां लगा दूं, चार की चेन में डबल यहां खिसका सकता हूं, और तीन की चेन एक ब्रांच कर दूं और एक डबल कहीं भी लगा दूं, बात बराबर है। तो मुझे डबल बॉन्ड वाले ये मिलेंगे, ठीक है। और चार कार्बन की रिंग बना दूं और तीन की रिंग के साथ एक ब्रांच लगा दूं, इस तरीके से। क्या ये बात सही है? क्या ये बात सही है? चेक कर लें।
देखो स्ट्रक्चरल आइसोमर निकालना, डीयू निकाल के करा करो। जैसे अगले वाले की भी डीयू वन है, C five H ten C N H two N से बिलोंग कर रहा है, डीयू वन है, यानी कि मुझे क्या बनाना है, सेम अल्कीन और साइक्लो अल्कीन, ठीक है। तो पाँच कार्बन की चेन बना दूँ, डबल मैं यहाँ लगा सकता हूँ, पाँच की चेन में डबल यहाँ खिसका सकता हूँ, दो हो गए, ठीक। चार की चेन में यहाँ डब-, यहाँ ब्रांच करके एक डबल यहाँ लगा दूँ, इधर लगा इधर लगा, बात बराबर है, एक यहाँ लगा दूँ और एक यहाँ लगा दूँ इस जगह पे। तीन की चेन के साथ दो ब्रांच नहीं लगा सकता, क्योंकि मैं जैसे ही डबल लगाऊँगा पाँच बॉन्ड बन जाएँगे, पागलपन नहीं करने अपने को, है ना, ठीक। और क्या कर सकता हूँ मैं, पाँच की रिंग कर दूँ साइक्लोअल्केन, चार की रिंग में एक ब्रांच, तीन की रिंग में दो ब्रांच एक ही कार्बन पे, अलग-अलग कार्बन पे, और तीन की रिंग में एक इथाइल वाली ब्रांच लगा सकता हूँ दो कार्बन की, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस आ जाएगा, ठीक, क्लियर एकदम, ठीक है ना। इस तरीके से आप कर सकते हैं बेटा। इनॉल कंटेंट आगे आएगा, अभी जीओसी पढ़ेंगे ना, उसके बाद इनॉल कंटेंट बताऊँगा। ये समझ गए कैसे निकालना है। चलिए एक सवाल और कर लें, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है ये तो। सी फोर एच टेन ओ, डी यू किसकी क्या आएगी, C plus one minus H plus X minus N Y two. Oxygen तो आता नहीं फॉर्मूले में, पाँच माइनस पाँच जीरो, यानी कि सारे सिंगल बॉन्ड वाले, और ऑक्सीजन है तो अल्कोहल ईथर बनाने हैं, ठीक है। चार कार्बन की चेन मैं एक ओएच यहाँ लगा सकता हूँ, एक ओएच यहाँ लगा सकता हूँ। तीन की चेन एक ब्रांच, इन तीनों में से कहीं भी एक जगह ओएच लगा दो और बीच में ओएच लगा सकते हो, ठीक है। और आ जाओ जरा, चार की चेन में मतलब तीन की चेन में एक ईथर बना लूँ मैं, ठीक, ऑक्सीजन को बीच में ले आऊँ तो ये हो जाएगा, और इसकी ब्रांच कर दूँ तो ये हो जाएगा। देखो तीन में ब्रांच आ सकती है ना इधर एक, ये वाला मिथाइल, तो सात आ जाएगा आपका, ठीक है, क्लियर एकदम। चलिए बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, क्या बात है। आगे बढ़ते हैं, अब स्टीरियो पे चलते हैं। स्टीरियो isomerism में दो हिस्से होते हैं, एक होता है ज्योमेट्रिकल और एक ऑप्टिकल। आईयूपीएसी नेम सेम होता है, ठीक है, बस ओरिएंटेशन अलग हो जाता है ग्रुप्स का। The compound that have the same constitution, है ना, मतलब आईयूपीएसी नेम सेम होगा, and sequence of the covalent bond, but differ in relative position of their atoms और ग्रुप इन स्पेस, है ना, उनका अरेंजमेंट अलग हो जाता है, आईयूपीएसी नेम सेम रहता है, ठीक है, उनको अपन स्टीरियो आइसोमर बोलते हैं।
जैसे अगर हम बात करें ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल की, एक एक करके इनको समझना। ज्योमेट्रिकल वाला आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, जीआई एग्जीबिशन पर सवाल आ सकता है आपके सामने, ठीक है। चलिए भाई, अगर मैं ज्योमेट्रिकल isomerism की बात करूँ तो क्या कह रहे हैं इसमें, isomers which arises due to restricted rotation. Sir ये रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन क्या होती है, आपको ये पता है कि सिग्मा बॉन्ड जब बनता है तो रोटेशन फ्री होता है, क्योंकि आप सिग्मा बॉन्ड को घुमा सकते हो, ठीक है। रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन में क्या होता है, जब पाई बॉन्ड होता है ना, तो अगर तुम उसको घुमाओगे, क्योंकि पाई बॉन्ड बनता है साइडवेज ओवरलैपिंग से, अगर तुमने एक लोब को घुमा दिया तो बॉन्ड टूट जाएगा, इसलिए उसको रेस्ट्रिक्टेड रोटेशन बोलते हैं, ठीक है। तो restricted rotation is present in double bond में या फिर रिंग में आपको मिलती है, और जो डबल बॉन्ड में आपको देखनी है वो आएगी सी डबल सी में चेक करनी है तुमको, और रिंग मतलब साइक्लोअल्केन में आपको देखनी है, ठीक है, आपके सिलेबस में। बाकी और भी बहुत सारे केसेस होते हैं, ठीक है। साइक्लोअल्केन में भाई अगर रिंग बनी हुई है, मान लो ये तीन की रिंग बनी हुई है, तो तुम इसको घुमा थोड़ी सकते हो, रिंग टूट जाएगी, है ना। तो डबल बॉन्ड में और साइक्लोअल्केन में आपको ये चेक करना होता है। कैसे चेक करते हैं जीआई एग्जीबिशन? रेस्ट्रिक्टेड साइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Restricted site must have different group. Sir ये रेस्ट्रिक्टेड साइट क्या है? डबल बॉन्ड के दोनों कार्बन, उसको रेस्ट्रिक्टेड साइट बोलते हैं। जैसे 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 ऐसे ऐसे देखो, सी डबल सी, इसको बोलूँगा रेस्ट्रिक्टेड साइट और इसको बोलूँगा। अब यहाँ पर मैं क्या कर दूँ, ग्रुप अलग लगा दूँ, मान लो एक ए लगा दिया, एक बी लगा दिया, तो मैं बोलूँगा एग्जीबिशन यहाँ हो रहा है, इस तरफ भी देखना है। यहाँ मैंने एक्स लगा दिया, यहाँ वाई लगा दिया, तो ये यहाँ भी एग्जिबिट कर रहा है, यहाँ से भी कर रहा है, यानी कि ओवरऑल यस बोलेंगे, है ना। डिफरेंट ग्रुप होने चाहिए, ये वाले ग्रुप डिफरेंट होने चाहिए, ये वाले ग्रुप डिफरेंट होने चाहिए, तभी हम क्या बोलेंगे, एग्जीबिशन हो रहा है। अगर यहाँ सेम कर दिए मैंने तो कोई फर्क पड़ेगा क्या? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मैंने यहाँ सेम कर दिए, एक यहाँ लगा दिया और वैसे ग्रुप यहाँ लगा दिया, यहाँ लगा दिया, यहाँ लगा दिया, बेटा रेस्ट्रिक्टेड साइट पे चेक करना है, अलग अलग पे नहीं करना। एक ही कार्बन पे ये दोनों डिफरेंट हैं, जी हाँ डिफरेंट है, ये दोनों डिफरेंट हैं, जी हाँ डिफरेंट है, यानी कि ये इधर से भी और इधर से भी दोनों तरफ से कर रहा है, तो ओवरऑल हम क्या बोलेंगे, यस बोलेंगे, ठीक है। ओवरऑल क्या बोलेंगे हम, यस बोलेंगे, ठीक है। क्लियर एकदम, क्लियर एकदम। आपको क्या चेक करना है, एक ही एटम पर दोनों ग्रुप डिफरेंट हैं तो एग्जीबिशन होगा, अलग अलग कार्बन पर दोनों सेम आ जाए चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इस तरीके से हम इसको चेक करते हैं। क्या क्या इसमें होते हैं एक बार मैं साइक्लो का और बता दूँ, फिर मैं इसकी प्रॉपर्टीज बताता हूँ, ठीक है। ये तो मैंने डबल बॉन्ड में बता दिया, पहला वाला क्या आ गया सी डबल सी में, ठीक। सेकंड बता देता हूँ साइक्लोअल्केन में, अगर रिंग में देखेंगे, रिंग में क्या देखना है आपको, डिफरेंट पोजीशन पर जो कि sp3 hybridised होनी चाहिए वहां पर ग्रुप होने चाहिए, ठीक है। अब वो ग्रुप सेम हो सकते हैं, जैसे ये ए है, ये ए हो सकता है, यहां मैंने बी लगा दिया, यहां बी लगा दिया, ये एग्जिबिट करे, ये अलग-अलग पोजीशन पर डिफरेंट ग्रुप हो सकते हैं, ठीक है। यहां ए लगा दिया, यहां बी लगा दिया, ये एक्स ये वाई, मतलब इसको तुम वैसे ही ट्रीट कर लो जैसे डबल बॉन्ड को ट्रीट करते हो ना। और ये sp3 होने चाहिए आपके, क्योंकि sp2 हो जाएंगे वो तो प्लेन में आ जाएगा, नई ज्योमेट्री बनी नहीं पाएगी। अगर sp2 आ जाएगा तो प्लेन में आ जाएगा, क्योंकि sp2 planar होता है, ट्राइगोनल प्लेनर, है ना, ये कहानी है, ठीक है। तो डिफरेंट पोजीशन पर ग्रुप होनी चाहिए, अलग-अलग पोजीशन पर, और वो पोजीशन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होना चाहिए, sp3, तब ये एग्जीबिशन। अगर मैं टाइप ऑफ जीआई की बात करूं तो हमारे पास होता है सिस्ट्रांस और जेड ई वाला होता है, ठीक है। सिस्ट्रांस वाले में क्या करते हैं, अगर सिमिलर ग्रुप सेम साइड है, है ना, अल्कीन में सिमिलर ग्रुप सेम साइड तो सिस होता है, अदरवाइज ट्रांस होता है, ठीक है। अगर सिमिलर ग्रुप सेम साइड है तो सिस, अदरवाइज ट्रांस होता है, ठीक है। बेटा अभी इन सब के सवाल भी हैं, क्योंकि सवाल अपन इकट्ठे एक साथ करेंगे तभी आप दिमाग लगा पाओगे कि एकदम से कोई सवाल में अलग अलग भावनाएं आ गई तो कैसे करना है। लगातार करोगे तभी आपको आइडिया लगेगा। अभी एक एक टॉपिक के करवाऊंगा तो आप बहुत आसानी से बना लोगे। टॉपिक पूरे पढ़ो, सवाल सारे करोगे, एक एक करके करोगे ना तो थोड़ा सा फंसोगे वहां पे, लगेगा तुम्हें अच्छा। सिमिलर ग्रुप सेम साइड है तो सिस, अदरवाइज ट्रांस। जैसे एक एग्जांपल इसका लिख लूं, यहां मैंने मिथाइल लगा दिया, यहां मिथाइल लगा दिया, ये सेम साइड हो गए तो ये सिस कहलाएगा। देखो यहां से सेम साइड देखा, कोई बोले सर हम तो हाइड्रोजन से देखेंगे, देख लो तो भी सेम साइड है। अगर मैंने यहां एम ई लगा दिया, यहां एम ई लगा दिया, यहां एच और यहां एच, देखो ये अपोजिट साइड होगा, ये अपोजिट साइड होगा, तो ये ट्रांस हो गया, ठीक है। तो ये होता है आपका सिस ट्रांस। जेड ई वाला आइसोमर वाले में हम लगाते हैं, जब सिस ट्रांस फेल हो जाता तब लगाते हैं ये, है ना। और जेड ई वाला आइसोमर मतलब आप इसको छोड़ भी सकते हैं, ऐसी कोई बहुत खास बात नहीं है इसमें, लेकिन एक बार मैं बता देता हूं, यहां लगता है सीआईपी रूल, ठीक है, सीआईपी रूल लगता है, और ये बेस्ड है एटॉमिक नंबर पर, जिसका एटॉमिक नंबर ज्यादा होगा उसका हम प्रायोरिटी ज्यादा देंगे। कैसे देना वो देखें, अगर एटॉमिक नंबर सेम है तो हमें प्रायोरिटी देनी मास नंबर पे आइसोटोप के केस में, ठीक। जैसे एक एग्जांपल देख लूं, सी डबल सी, यहां मैंने लगा दिया सपोज एन एच टू, यहां बी आर लगा दिया, यहां एच लगा दिया और यहां लगा दिया मैंने सी एच थ्री, ठीक है। कैसे देखना है वो देखो, कार्बन से कनेक्टेड पहला एटम देखो, फर्स्ट एटम क्या, nitrogen, first atom carbon, nitrogen को बंद देंगे, यहां बी आर, यहां एच, यहां ब्रोमीन को बंद देंगे, दोनों सेम साइड है तो जेड आ जाएगा। जेड का मतलब जुसामिन, जुसामिन मतलब सेम साइड, ई मतलब एंटगेगन, उसका मतलब अपोजिट साइड, ठीक है, ठीक है।
क्लियर है ये कहानी? तो सेम साइड होगा तो जेड, अपोजिट साइड होगा तो ई। सीआईपी मतलब तीन साइंटिस्ट थे, कान, इनगोल्ड, प्रीलॉग, उन्होंने ये रूल्स बनाए थे। एटॉमिक नंबर चेक करेंगे, अगर वो सेम है तो हमें मास नंबर पे देखना पड़ेगा, अगर एटॉमिक नंबर सेम आ रहे हैं तो। सिस ट्रांस की कुछ प्रॉपर्टीज हैं वो देख लो। प्रॉपर्टीज बड़ी आसान है। जैसे सिस ट्रांस में मान लो मेरे पास ऐसा लगा हुआ है, ठीक, मैं यहां लिख देता हूं सी डबल सी, यहां मैंने एम ई लगा दिया, यहां एम ई, ठीक, और ये मैं दोनों ग्रुप सेम वाला बता रहा हूं, ठीक है, यहां पर सेम टाइप के ग्रुप लगे। मतलब अगर मैं आपको बोलूं कि सिस और ट्रांस में किसका डाइपोल मोमेंट ज्यादा है तो आप पोलैरिटी से देख लोगे कैसे। आप बोलोगे ये कार्बन sp2 है, ये sp3 है, और डायरेक्शन इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ जाएगी, ठीक है, यहां इसकी डायरेक्शन ये जाएगी, यहां ये जाएगी, यहां ये जाएगी, इधर ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो इसका डाइपोल मोमेंट जीरो आएगा, ठीक। अगर ये ग्रुप डिफरेंट होते तो डाइपोल मोमेंट कम आता, जीरो नहीं आता, लेकिन सिस से तो कम ही आता, ठीक है। तो सिस और ट्रांस की बात करूंगा तो डाइपोल मोमेंट सिस का ज्यादा है किससे, ट्रांस से। ओवरऑल इधर कट रहे हैं वेक्टर, इधर नहीं कट रहे हैं। बॉइलिंग पॉइंट की बात करूं तो बॉइलिंग पॉइंट डाइपोल मोमेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो सिस का ज्यादा है ट्रांस से। क्रिस्टल लैटिस एनर्जी की बात करूं तो आप देखो यहां पर एमई एमई को बल्कि ग्रुप माना जाता है, है ना, बल्कि ग्रुप है, तो इनमें रिपल्सन होगा, यहां रिपल्सन मिनिमम है क्यों, अपोजिट साइड है, और अगर अपोजिट साइड तो अच्छी पैकिंग होगी इनकी, है ना, स्टेबल होंगे, तो क्रिस्टल लैटिस एनर्जी ट्रांस की ज्यादा होगी। और क्रिस्टल लैटिस एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मेल्टिंग पॉइंट, तो ट्रांस का ज्यादा होगा। स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा होगी, जहां पर मिथाइल मिथाइल बल्कि वाले अपोजिट होंगे तो ट्रांस की ज्यादा होगी। सॉल्युबिलिटी किसकी ज्यादा होगी, जो आसानी से टूट जाएगा, और कौन आसानी से टूट जाएगा, जिसकी एनर्जी कम होगी, तो सिस आसानी से टूट जाएगा तो सिस की सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी। इस तरीके से आप कर सकते हैं। क्लियर है एकदम? क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए आगे चलते हैं। अगर मॉलिक्यूल तुम्हारा डिससिमेट्रिक है, नंबर ऑफ जीआई निकालना है, मॉलिक्यूल तुम्हारा डिससिमेट्रिक है तो हम यहां पर जीआई निकालने के लिए 2 की पावर एन वाला फॉर्मूला लगाया करते हैं, और 2 की पावर एन में एन होता है नंबर ऑफ डबल बॉन्ड, ऐसे लिख देता हूं, number of double bond exhibits GI, ठीक है, नंबर ऑफ डबल बॉन्ड यहां लेना है। और सिमेट्रिक होता है तो 2 की power n minus one plus two की power p minus one, p is equal to n by two, अगर एन तुम्हारा इवन है, और p is equal to n plus one by two अगर एन तुम्हारा ऑड है।
जैसे एक सवाल देखें इसका, मान लीजिए ऐसा लगा C H three C H double bond C H और मैंने ये लगा दिया चार बार और C H two B R, ठीक है। C H double bond C H चार बार मतलब लगातार चार बार लिख लो, C H double bond C H फिर single bond, C H double bond C H फिर single bond, C H double bond C H, ठीक है, इस तरीके से लिख लो। तो यहां पर एन की वैल्यू चार आ जाएगी क्योंकि ये चारों डबल बॉन्ड जी एग्जिबिट करेंगे। सिमेट्री मुझे दिख नहीं रही है, यहां सी एच थ्री वहां C H two B R है, तो टू की पावर फोर और ये आ जाएगा आपका सिक्सटीन, इस तरीके से, ठीक। अगर मान लो मैं ऐसे लिखता तो मुझे यहां पर सिमेट्री दिख रही है, मॉलिक्यूल देख लो, मॉलिक्यूल देख के सिमेट्री नजर आ जाएगी तुमको, है ना, मॉलिक्यूल देख के सिमेट्री नजर आ जाएगी भाई, बीच से चले इधर इधर सेम ही आ रहा है, है ना। तो मेरा एन की वैल्यू कितनी आ गई चार, और सिमेट्री है एन इवन है तो पी आ जाएगा एन बाई टू, दो, तो टोटल जी आई कितने हो जाएंगे, टू की power n minus one plus two की पावर पी माइनस वन, दस, ठीक है, दस आ जाएंगे। क्लियर एकदम डन है। तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो। आगे चलता हूं, ऑप्टिकल isomerism पर चलते हैं। ऑप्टिकल isomerism में क्या होता है, कोई भी कंपाउंड की ऑप्टिकल एक्टिविटी उसमें है या नहीं है, ये पोलरीमीटर एक्सपेरिमेंट से पता चलता है। और वो एक्सपेरिमेंट क्या है वो देखें जरा। यहां पर एक ऑर्डिनरी लाइट है, क्या है ये, ऑर्डिनरी लाइट है जो हर डायरेक्शन में फैलती है, ठीक है। यहां मैंने प्रिज्म लगा रखा है, ठीक है, पोलराइजर लगा रखा है, तो ये क्या कर देगा, प्लेन पोलराइज लाइट बना देगा, ठीक है। निकोल प्रिज्म से पास करते हैं इसको, तो ये क्या कर देता है, इसको पीपीएल बना देता है। और जब ये पीपीएल को पोलरीमीटर ट्यूब से पास करते हैं, ठीक है, पोलरीमीटर ट्यूब से पास करते हैं बेटे, तो अब क्या होता है, इसके अंदर ना ऑर्गेनिक कंपाउंड भरा होता है। पोलरीमीटर ट्यूब है, इसके अंदर ऑर्गेनिक कंपाउंड इसके अंदर है, है ना, ऑर्गेनिक कंपाउंड का सॉल्यूशन इसके अंदर है, जिसकी कॉन्सेंट्रेशन ग्राम पर एमएल में होती है, ठीक है, ठीक है। अब अगर ये पीपीएल, ये एक ही डायरेक्शन में हो गई, अगर ये पीपीएल घूम जाती है तो हम बोलते हैं कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है, नहीं घूमती तो इनएक्टिव है। इस तरीके से ऑप्टिकल एक्टिविटी का पता चलता है, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो इसी को मैं ब्लॉक डायग्राम के फॉर्म में लिख देता हूं, इसी एक्सपेरिमेंट को, कि आपकी जो ऑर्डिनरी लाइट थी इसको पीपीएल से पास करा, सॉरी इसको निकोल प्रिज्म से पास करा तो पीपीएल बन गई, प्लेन पोलराइज लाइट, और इसको ऑर्गेनिक सॉल्यूशन से पास करा, ठीक। तो अब पीपीएल की दो कंडीशन, अगर पीपीएल रोटेट नहीं होती है, ठीक है, वो एनालाइजर लगा है, मतलब एक ऑब्जर्वर खड़ा होगा, वो देख रहा होगा रीडिंग वगैरह, है ना। अगर रोटेट नहीं होती है, ठीक है, अगर पीपीएल रोटेट नहीं होती है तो हम बोलते थे compound is optically inactive, optically inactive. अगर पीपीएल रोटेट होती है तो दो चॉइस है, ठीक है, तो दो चॉइस है। पहली चॉइस है, पहली चॉइस है क्लॉकवाइज, तो हम बोलते हैं कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है, क्लॉकवाइज है और ऑप्टिकली एक्टिव है और थीटा उसका पॉजिटिव है, और इसको हम बोलते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी, जिसको स्मॉल डी लिखते हैं या प्लस लिखते हैं। और अगर एंटी क्लॉकवाइज घूमी तब भी वो ऑप्टिकली एक्टिव है, घूम जाए मतलब एक्टिव है, घूम जाए मतलब एक्टिव है, theta negative, sorry theta negative, sorry square, levorotatory है, स्मॉल एल है और नेगेटिव, ठीक है। अगर क्लॉकवाइज घूमी तो डेक्स्ट्रो, एंटी क्लॉकवाइज घूमी तो लेवो, है दोनों ही ऑप्टिकल एक्टिव, है दोनों ही ऑप्टिकली एक्टिव, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। सिन एंटी छोड़ देना बेटा, सिन एंटी छोड़ देना, कोई जरूरत नहीं उसकी। छोड़ने को तो जेड ई भी छोड़ सकते हो, कोई डायरेक्ट सवाल उस पर आया नहीं है। वो तो सीआईपी रूल की जरूरत आरएस में पड़ती है और आरएस में भी रिलेशन निकालने के लिए पड़ती है। क्लियर एकदम? चलें आगे, अब आगे बढ़ते हैं। ये तो हमने बात कर ली कि कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है या इनएक्टिव है, वो तुम्हें पोलरीमीटर एक्सपेरिमेंट से पता चलता है। लेकिन कुछ चीजें अगर तुम्हें पहले से जानकारी हो तो बिना एक्सपेरिमेंट के भी आप बता सकते हो, मतलब बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करके देख लिया गया और फिर कंडीशंस बना दी गई साइंटिस्ट लोगों ने जो हमें पता होनी चाहिए। जैसे उनमें से एक है कायरल कार्बन या एसिमेट्रिक कार्बन। क्या होता है? sp3 carbon attach with four different groups, चार डिफरेंट ग्रुप से जुड़ा हुआ हो, डिफरेंट ग्रुप्स बेटे ध्यान से देखेंगे, चार डिफरेंट ग्रुप से जुड़ा हुआ हो, sp3 होना चाहिए, ए बी एक्स वाई, तो ये कार्बन हो जाएगा कायरल, स्टार लगा देते इस पे, ठीक है, तो ये हो जाता कायरल कार्बन। तो ऐसा कार्बन जो टेट्राहेड्रल हो, sp3 हो, sp3 मतलब टेट्राहेड्रल कार्बन हो और चारों ग्रुप डिफरेंट जुड़े हो तो उसको बोलते हैं अपन कायरल कार्बन, ठीक है।
अब तुम्हें यह पता कैसे चलेगा कि कोई कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है या इनएक्टिव है, ठीक है। उसके लिए कंडीशन होती है पॉस और कॉस। अब जरा थोड़ा ध्यान से समझिएगा, ठीक है, अब थोड़ा ध्यान से समझिएगा। प्लेन ऑफ सिमेट्री और सेंटर ऑफ सिमेट्री, दो कंडीशन, ठीक है, ध्यान से सुनना। अगर मैं प्लेन ऑफ सिमेट्री की बात करूँ तो ऐसा प्लेन, पीओएस मतलब प्लेन ऑफ सिमेट्री, ऐसा प्लेन जिसको मॉलिक्यूल में डालें तो मॉलिक्यूल दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए, ठीक है। ऐसा प्लेन जिसको मॉलिक्यूल में डाला जाए, मॉलिक्यूल दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए, उसको बोलते हैं प्लेन ऑफ सिमेट्री। जैसे मान लीजिए मेरे पास ए लिखा है, ठीक है, ए लिखा है, ए, क्या इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री है? बिल्कुल है। मैं अगर यहाँ से काटूं, मैं अगर ये प्लेन ले लूँ तो ये क्या हो गया आपका, प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई। इस तरीके से चेक करना है। मान लो अगर मैंने एक अल्फाबेट ले लिया, ये बताओ क्या इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री होगी? कोई ऐसा प्लेन लो कि मॉलिक्यूल दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए और दोनों पार्ट एक दूसरे के मिरर इमेज हो, ठीक है, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए और दोनों पार्ट एक दूसरे के मिरर इमेज हो, तो बताओ जरा यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री थी, यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, ठीक है। तो यहाँ बोलूँगा कि प्लेन ऑफ सिमेट्री है, यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है। ऐसे चेक करना पीओएस। क्यों चेक करना है अभी सुनना जरा ध्यान से, ठीक है। पीओएस ऐसे चेक करते हैं। कॉस कैसे चेक करते हैं, ध्यान से देखिएगा, सेंटर ऑफ सिमेट्री ये कैसे चेक करते हैं। मान लीजिए मेरे पास कोई ऐसा कंपाउंड है, यहाँ मैंने मिथाइल लगा दिया, यहाँ मिथाइल लगा दिया, यहाँ एच, यहाँ एच, तो ऐसा कंपाउंड, और यूजुअली ये साइक्लिक कंपाउंड में ही होगा, ठीक है। कॉस कहाँ चेक करना है, इवन नंबर की साइकिल, मैं ऐसा लिख देता हूँ, इवन नंबर की साइकिल, साइकिल इवन नंबर की होनी चाहिए, तभी तुम कॉस चेक करोगे, क्योंकि तभी तुम्हें सेंटर ऑफ सिमेट्री मिल सकती है, ठीक है। अब आप मुझे बताएँ जरा, मैं अगर यहाँ खड़ा हो गया तो इससे मैं डायगोनली अपोजिट चलूं इस तरफ, ध्यान से सुनिएगा, मैं डायगोनली अपोजिट चलूं इस तरफ और डायगोनली अपोजिट चलूं इस तरफ, क्या मुझे सेम ग्रुप मिल रहा है? जी हाँ मिल रहा है। अगर मैं डायगोनली अपोजिट चलूं इस तरफ, दोनों तरफ चलना है ना, इधर, क्या मुझे सेम ग्रुप मिल रहे हैं? जी मिल रहे हैं। यहाँ गए, यहाँ गए, सेम मिल रहे हैं, मिल रहे हैं, यहाँ गए, यहाँ गए, सेम मिल रहे हैं, मिल रहे हैं, यानी कि यहाँ पर सेंटर ऑफ सिमेट्री में इसको बोलूँगा कॉस है। और कॉस कहाँ चेक करोगे? इवन नंबर की साइकिल में चेक करना, ठीक है।
पॉज कहां चेक करना है? पॉज तुम सभी जगह चेक कर सकते हो, ठीक है। आप पहले ये बेसिक समझ गए कि प्लेन ऑफ सिमेट्री कैसे चेक करना है, सेंटर ऑफ सिमेट्री कैसे चेक करना है। प्लेन ऑफ सिमेट्री के लिए ऐसा प्लेन जिसको मॉलिक्यूल में डालो तो मॉलिक्यूल दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाए। जैसे अगर मैं एक ऑर्गेनिक कंपाउंड का एग्जांपल यहां लूं, मान लीजिए मेरे पास ये प्लेन ऑफ सिमेट्री को तुम कहीं भी सोच सकते हो, ठीक है। ये एम ई, ये एम ई, ये एच एच। बताओ क्या इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री है? बोलो भाई, क्या इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री है? बोलो, क्या इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री है? बोलो भाई, क्या इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री है? बोलो बोलो, बिल्कुल है। देखें ये मिल गई प्लेन ऑफ सिमेट्री। क्या इसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री देखेंगे? नहीं देखेंगे, क्यों? तीन की रिंग है। ये मिल गया सेम प्लेन, मतलब इस प्लेन से काटोगे दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएंगे, दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज है। अब ये लगाना कहां है वो समझ लो, आपको क्लियर होगा पॉज कॉस्ट कैसे चेक करते हैं। कॉस कहां चेक करते हैं ध्यान रखना, पॉज को कहीं भी चेक कर सकते हो, ठीक। अब आपको सवालों में कैसे करना है, इसका जरूरत कहां है। देखो आपके सामने पेपर में यह सवाल तो नहीं आने वाला कि प्लेन ऑफ सिमेट्री और सेंटर ऑफ सिमेट्री बताओ, ये सवाल तो नहीं आता, ठीक है। आपको यह पूछा जाता है कि कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है या इनएक्टिव है, कायरल है या एकायरल है, है ना। एक्टिव मतलब कायरल और इनएक्टिव मतलब एकायरल। कंपाउंड की बात कर रहा हूं मैं, ध्यान सुनना। Optically active compound is equal to chiral compound, optically inactive compound is equal to achiral compound, ठीक है। ये सवाल आएगा आपके सामने, ठीक? कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले तुम सवाल में ये देखो कि एक ही कायरल है क्या, पहले तुम ये देखो, सबसे पहले ये देखो एक ही कायरल है क्या। कभी भी तुम्हारे सामने क्वेश्चन आए ऑप्टिकली एक्टिव है या इनएक्टिव है, ये पूछा जाए, सबसे पहले देखो क्या उसमें एक कायरल है क्या, और आप देखना जानते हो कायरल, अगर एक कायरल आ गया तो कभी सिमेट्री आ ही नहीं सकती, है ना। तो हम बोल देंगे always optically active, always optically active. एक कायरल है किसी भी कंपाउंड में तो वो हमेशा ऑप्टिकली एक्टिव हो, क्यों? क्योंकि उसमें कभी सिमेट्री आएगी नहीं, उसमें कभी सिमेट्री आएगी नहीं। लेकिन अगर दो कायरल आ गए तो तुम्हें यह देखना है कंपाउंड एसाइक्लिक है या साइक्लिक है। ये तो चेक करना जानते हो, दिख जाएगा आंखों से ही, ये तो आंखों से देख लोगे ना, एसाइक्लिक है कि साइक्लिक है। अगर एसाइक्लिक है तो प्लेन ऑफ सिमेट्री देखो, अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव, और अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है तो ऑप्टिकली एक्टिव। यहां सेंटर ऑफ सिमेट्री देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आप ये देखो एसाइक्लिक में पॉज से कर लो, साइक्लिक में आपने देखा पॉस है, कॉस नहीं है, ठीक है। और साइकिल में भी ये देखना है कि इवन नंबर की साइकिल होनी चाहिए, ठीक है। जैसे साइकिल में भी चलो तो आप ये सोच सकते हो कि इवन नंबर की साइकिल है या ऑड नंबर की साइकिल है। अगर ऑड नंबर की है तो यही सोचो पॉस, कॉस तो सोचेंगे नहीं। अगर पॉस है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव, और अगर पॉस नहीं है तो ऑप्टिकली एक्टिव। इवन नंबर का है तो प्लेन ऑफ सिमेट्री है, सेंटर ऑफ सिमेट्री है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव, ठीक। पॉस है कॉस नहीं है तो भी इनएक्टिव, पॉस नहीं है कॉस है तो भी इनएक्टिव, पॉस नहीं कॉस नहीं तो ऑप्टिकली एक्टिव, ठीक है। बात समझ लो जरा, ये सवालों में अभी अप्लाई करना है आपको, है ना। बात समझ लीजिए। अगर एक कायरल है तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा, अगर दो कायरल, देखो दो से ज्यादा तो आपके सिलेबस में वैसे भी नहीं आता है ना। दो कायरल है, ए साइक्लिक आएगा तो प्लेन ऑफ सिमेट्री चेक करेंगे, साइक्लिक आएगा देख लो, आँखों से देख लोगे ना, इतना थोड़ी है। आप बोलो सर इतना ज्यादा लिखा हुआ है, अरे कोई नहीं, ये तो दिमाग में होगा ना, साइकिल है कि नहीं है तो आँखों से देख लोगे। अगर साइकिल तुम्हारी इवन नंबर की है तो हम पॉस कॉस दोनों देख लेंगे, ऑड की तो पॉस देख लेंगे सिर्फ, ठीक है, ठीक है। ए साइक्लिक में कॉस नहीं देखना, सीधा आंसर आएगा, ठीक है। इसको मैं एक बार सवाल में बताता हूं आपको, है ना। मान लीजिए आपसे बोला है कंपाउंड इज ऑप्टिकली एक्टिव और इनएक्टिव, ये बताना है, ठीक है। एग्जाम्पल देखें जरा। पहला सवाल B R M E O H H, बताओ एक्टिव है कि इनएक्टिव है। दूसरा सवाल M E H O H, ये फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला अपन ने बनाया ना। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, बताओ एक्टिव है कि इनएक्टिव है। करो ट्राई, एक मिनट लीजिए, आप सारे चारों सवाल ट्राई करिए। क्या लग रहा है?
बोलो भाई क्या लग रहा है, हो गए सारे? हो गए? चलिए देखना, एक कायरल ऑलवेज ऑप्टिकली एक्टिव, कोई सिमेट्री आ ही नहीं सकती इसमें। दो कायरल हैं, ए साइक्लिक है, सिर्फ पीओएस चेक करेंगे। क्या ये पीओएस आ गई? जी हाँ। प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई ना? जी हाँ, तो ऑप्टिकली इनएक्टिव। दो कायरल, यहां से प्लेन ऑफ सिमेट्री दिख रही है? नहीं, क्योंकि OH BR अलग अलग है, कोई पीओएस नहीं है। ओपन चेन में हमें पीओएस ही देखनी है, पीओएस नहीं है, ऑप्टिकली एक्टिव। ये बताओ, एक ये कायरल, एक ये कायरल, दो कायरल है, साइक्लिक है। साइक्लिक किसकी है? ये साइकिल किसकी है? तीन कार्बन की साइकिल है ये, है ना, ऑड की साइकिल है, तो पॉस देखो, सिर्फ पॉस, पॉस नहीं है, ऑप्टिकली एक्टिव। इवन नंबर की साइकिल है, पॉस कॉस दोनों देखेंगे। चलो मान लो तुमने पॉस देखी, ठीक है, देखो प्लेन ऑफ सिमेट्री ये मिल गई ना, ये वाली प्लेन ऑफ सिमेट्री है, इस पे आने वाले बी आर और एस तो सेम प्लेन में आ जाएंगे ना, तो प्लेन ऑफ सिमेट्री आ जाएगी। और अगर पॉस आ गई, वैसे इसमें कॉस भी है, है ना, देखना चाहो तो कॉस भी है इसमें, सेंटर से चलोगे तो कॉस भी आ गई इसमें, लेकिन अगर तुम ये प्लेन लोगे तो पॉस भी है, यानी कि ऑप्टिकली इनएक्टिव। ठीक है, कितने लोगों के सारे सही हैं बेटा? ऋतुजा पॉस भी है इसमें यार, देखो अगर मैं इसको ऐसे बनाऊं, ध्यान से देखना जरा, B R above the plane है, मैं ऐसे बना दूं अबव the plane को, और यहां बिलो the plane ऐसे बना दूं मैं बी आर को, मैं इसको ऐसे भी तो बना सकता हूं। तो ये प्लेन ले लो ना, और प्लेन में आने वाले एटम या मॉलिक्यूल डिस्कार्ड हो जाते हैं, प्लेन ऑफ सिमेट्री आ गई। ठीक है, तो इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री भी है, तो ऐसे चेक करना होता है आपको। आगे चलते हैं, आरएस सीख लेते हैं, क्योंकि आरएस की जरूरत पड़ती है कंपाउंड के रिलेशन में, है ना। डायरेक्ट सवाल आरएस का तो यूजुअली मतलब आने के चांसेस नहीं है, लेकिन कंपाउंड के रिलेशन आ गया तो अच्छी बात है, आप कर लोगे। कंपाउंड के रिलेशन के लिए होता है ये, ठीक है। इन फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला हम देख रहे हैं आरएस सबसे पहले कैसे देखना जरा, सिंपल सा काम है। जैसे मान लीजिए मेरे पास अगर फोर वाला यहां लिखा है या यहां लिखा है वर्टिकल पे, ठीक, तो no change in the answer. Answer कैसे निकालना भी बताऊंगा, नो चेंज। लेकिन अगर हॉरिजॉन्टल पे लगा है चार, यहां लगा हो या यहां लगा हो, स्विच the answer, जो भी आंसर आए उसको स्विच करना है।
ठीक है, आंसर को स्विच करना है। अब कैसे निकालना है, सीआईपी रूल जानते हो आप, मान लो ये एच, यहां बी आर, यहां एन एच टू और यहां ओ एच। ठीक है, अब मुझे इस कायरल कार्बन के अराउंड आर एस कॉन्फ़िगरेशन बताना है। आर मतलब रेक्टस, एस मतलब सिनिस्टर, आर मतलब क्लॉकवाइज, एस मतलब एंटी क्लॉकवाइज। ये हमें निकालना होता है कंपाउंड के रिलेशन के लिए। ठीक है, ठीक है, फोर्थ वाले में क्या कह रहे हो? एक कह रहा है सर फोर्थ वाले में कॉस है, पगला गए हो क्या? वाह वाह, बहुत बढ़िया, बस बस इसीलिए तो आए थे तुम यहां पे। तुम अगर यहां से खड़े हो, सुन लो जरा आप ध्यान से, इधर गए एम ई मिला, इधर गए एम ई मिला, इधर गए एच मिला, इधर गए एच मिला। आप ध्यान सुनना, इधर जाओगे कार्बन मिलेगा, नीचे जाओगे हवा मिलेगी, हवा। तो ये सिमेट्री थोड़ी है, कार्बन और हवा दोनों चीजें अलग होती हैं, कार्बन और हवा दोनों चीजें अलग होती हैं। तो ये यहां कॉस नहीं है, इसलिए तो मैंने बोला ऑड नंबर में चेक नहीं करना कॉस, ऑड नंबर में कॉस चेक नहीं करना है, क्योंकि ऑड नंबर में ऐसा होगा ही होगा कि आपको देखने में तो सेंटर दिखेगा, आप बोलोगे sir M E M E opposite H H opposite, बेटा यहां ऊपर ये पहाड़ सा खड़ा हुआ कार्बन, नीचे तो हवा है। ठीक है, क्लियर है? तो ऐसे पागल बने ना करना अंकल। आओ जरा इधर, इधर आइए, इधर आइए, बताओ क्या करते हैं। सीआईपी रूल लगाओ, इस कार्बन से यहां चले वन टू थ्री और फोर, एटॉमिक नंबर से हो जाएगा। ठीक है, एटॉमिक नंबर से हो जाएगा। वन टू थ्री फोर, कैसे जाओगे? वन से टू, टू से थ्री, शॉर्टेस्ट पाथ से जाओ। ये क्या आ गया? एस आ गया, लेकिन फोर वाला हॉरिजॉन्टल पे है तो स्विच द आंसर, आर कर देंगे। चेक कर ले जरा, बोलो भाई, बोलो भाई, बोलो, क्लियर है? ऐसा मान लीजिए मैं ऐसा कर देता रे, यहां एच कर दिया, यहां सी एच थ्री, यहां मैंने कर दिया सी एल और यहां आई। अब बताना जरा इसका आर एस कॉन्फ़िगरेशन क्या है। बहुत सिंपल है भाई, बता इसका आर एस क्या है। ये वन, ये टू, ये थ्री और ये four. CIP rule, atomic number ज्यादा, प्रायोरिटी ज्यादा। ऐसे जाओगे आर आएगा, आर ही रहने देना, है ना, क्यों? फोर वाला वर्टिकल पर है। ठीक है, फोर वाला वर्टिकल पर है, वर्टिकल।
ठीक, तो सीआईपी रूल कैसे लगता है? एटॉमिक नंबर ज्यादा, प्रायोरिटी ज्यादा। अगर कभी एटॉमिक नंबर सेम आएगा तो फिर हम सेकंड एटम पे जाएँगे, या आइसोटोप आ गए तो हम मास नंबर पे जाएँगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये बात मैं सिखाने जा रहा हूं, मैंने आपको फिशर में बता दिया, अब देखते हैं अपन सॉलिड डैश वेज में कैसे करते हैं, ध्यान से देखना। अगर डैश वाला फोर पे है, no change in the answer. अगर फोर वाला सॉलिड पे आ रहा है, स्विच द आंसर। अगर फोर वाला लाइन पर आ रहा है, फोर वाला लाइन पे आ रहा है, तो आपको इसको डैश पर लाना है। मान लीजिए ये वन होता, ये टू होता, ये थ्री होता और ये फोर, तो हम क्या करते, इसको इंटरचेंज करते। ठीक है, और हमेशा आपको इवन इंटरचेंज करने हैं। इवन इंटरचेंज पर मॉलिक्यूल आइडेंटिकल होता है। तो आपने इसको इंटरचेंज करा, इसको भी कर दो, तो आपको ऐसा दिखता, तीन और चार इंटरचेंज हो गए और दो और एक इंटरचेंज हो गए। ठीक है, इस तरीके से सवाल देख लेंगे तो आप समझ जाएँगे। यहां H है, यहां OH है, यहां CHO है और यहां मैंने लगा दिया CH2OH। ठीक है, मुझे इसका आरएस निकालना है। ठीक है, कैसे करेंगे? सबसे पहले सीआईपी रूल लगाएँगे, कायरल कार्बन से चलेंगे हर डायरेक्शन में। ऑक्सीजन को वन दे दूँगा, क्यों? एटॉमिक नंबर ज्यादा, प्रायोरिटी ज्यादा। फिर ये कार्बन के बाद डबल ओ है, यहाँ कार्बन के बाद सिंगल ओ है, डबल ओ की प्रायोरिटी ज्यादा होगी सिंगल ओ से। ये तीन और ये चार, कैसे जाऊँगा? ऐसे जाऊँगा। क्या आंसर आएगा? एस। कोई छेड़ा छाड़ी नहीं करेंगे। फोर वाला डैश पर है, यानी कि चार एकदम सही है। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है एकदम? फोर वाला डैश पे है, ये हो गया। जिसकी प्रायोरिटी सबसे कम होगी उसको फोर दिया आप। यहां आ जाओ जरा, इसका एग्जांपल देख लो। मान लो ऐसा होता, यहां मैं सी एच टू ओ एच ले रहा हूं, इधर मैं सी एच ओ ले रहा हूं, इधर मैंने ओ एच लगा दिया और इधर एच लगा दिया। ठीक, नंबरिंग करेंगे जरा, ऑक्सीजन वन आएगा, C double bond O two और थ्री, ये फोर, वन टू थ्री फोर ऐसे जाओगे, आर आएगा, लेकिन आंसर स्विच कर देंगे, एस कर देंगे। क्यों? क्योंकि फोर वाला सॉलिड पर है। ठीक है, ठीक है, सॉलिड पर है। क्लियर है? फोर वाला सॉलिड पर है। आगे चलते हैं। अगर मेरे पास ये लिखा है, ध्यान से देखिएगा, अगर मेरे पास ये लिखा है, मैंने H यहां ले लिया, OH यहां ले लिया, CHO यहां ले लिया, CH2OH यहां ले लिया, ध्यान से देखिएगा, इधर इधर ध्यान से देखिएगा, अब मैं H को और CH2H को इसको इंटरचेंज करूँगा। क्यों? क्योंकि मेरा ये वन था, ठीक है, ये टू था, ये थ्री था, ये फोर था। फोर वाला लाइन पे है तो इसको डैश पे लाना है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इस CHO को और इस OH को भी इंटरचेंज कर दूँगा ताकि इवन इंटरचेंज दिखे, और इवन इंटरचेंज में मॉलिक्यूल आइडेंटिकल होता है। ध्यान से देखना, OH वहाँ आ गया, CHO यहाँ आ गया, ठीक, ये दोनों इंटरचेंज हो गए तो H यहाँ आ गया और CH2OH यहाँ आ गया। ये वन था, ये टू था, ये थ्री, ये फोर। ऐसे जाऊँगा, शॉर्टेस्ट पाथ जाना है, वन से टू, टू से थ्री, आर आएगा। चेक कर लो जरा। एक कह रहा है ये कैसे पता करेंगे कि आर है कि ऐसे, ओ भाई ए यही तो पता कर रहे हैं, <laughs> आर ऐसी तो सीख रहे हैं, कौन है ये? कह रहा है ये कैसे पता करेंगे कि आर है कि ऐसे, वही तो सिखा रहा हूँ तुम्हें, कैसी हरकतें कर रहे हो, ठीक है। अब इस आर एस का यूज आप यहाँ कर सकते हो, ठीक है। जब कंपाउंड के बीच में रिलेशन आएगा ना तो आर एस की जरूरत पड़ जाती है, तो आप उससे कर सकते हो। बिना आर एस के भी बता देता हूँ, बिना आर एस के भी कर सकते हो और आर एस के साथ भी कर सकते हो, दोनों चीजें, ठीक है। जब देखो ध्यान से, आपको सवाल दिया गया कि बताओ इन दोनों कंपाउंड में क्या रिलेशन है, तो आपको यह देखना है कि एक कायरल कार्बन होना चाहिए। पहली बात, अगर एक कायरल कार्बन है तो आंसर पहले से सेट है भाई। देखो या तो आइडेंटिकल होगा या एनेंशियोमर होगा। एक कायरल कार्बन में या तो आइडेंटिकल होगा या एनेंशियोमर होगा, एक कायरल कार्बन में। आइडेंटिकल का मतलब सेम कंपाउंड, ठीक है। और अगर आरएस की दृष्टि से देखोगे तो आर का आर आ जाए और एस का एस आ जाए, दो कंपाउंड में। मान लो कंपाउंड वन तुमने चेक करा और कंपाउंड टू तुमने चेक करा, सेम कॉन्फ़िगरेशन का जाए तो आइडेंटिकल। एनेंशियोमर क्या होते हैं? Non superimposable mirror images, non superimposable mirror images, ठीक है। Non superimposable mirror images होती हैं ये, ठीक है, non superimposable mirror images. जैसे मान लो मेरे पास लिखा है P और इसको मैं मिरर में देखूँ तो बनेगा Q, इसको इसके ऊपर रखूँगा तो लॉलीपॉप बन जाएगा, देखो ऐसा। तो क्या ये सुपर इंपोज है? नहीं है ना, यानी कि ये क्या हो गई, एनेंशियोमर हो गए। तो P and Q आपस में एनेंशियोमर हो गए। अब मान लो इसमें कॉन्फ़िगरेशन R आया, इसमें S आया, इसमें S आया, इसमें R आया, तो ये कॉन्फ़िगरेशन चेंज होगा, यानी कि मिरर इमेज आ गई, तो इस केस में एनेंशियोमर आ जाएगा। तो कॉन्फ़िगरेशन चेंज होने पर एनेंशियोमर, ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन चेंज होने पर एनेंशियोमर और सेम होने पर आइडेंटिकल। आप अगर आरएस से करना चाहो तो ऐसे, अगर आपको आँखों से देख के समझ में आ रहा है कि सर मिरर इमेज है, आरएस चेक नहीं करना, ठीक है, सामने से देख लो। अगर आपको आँखों से देखकर ही समझ में आ रहा है, मान लो आपको ये कंपाउंड ये दिया गया है, ठीक है, और दूसरा कंपाउंड ये दिया गया है और आपसे पूछा बेटा बताना जरा ये दोनों में रिलेशन क्या है, तो आप बोलेंगे सर हमको तो आंखों से ही दिख रहा है, आरएस क्यों निकाले हम, मत निकालो, कौन कह रहा है, जबरदस्ती थोड़ी है। जब आपको आंखों से ना दिख रहा हो तब आरएस लगाया करो। आंखों से दिख रहा है ना सर ये मिरर इमेज है और इसको उठा के इस पे रखूंगा तो सुपर इंपोज नहीं होगी, सही बात है, तो डायरेक्ट ही देखो ना, आरएस क्यों लगाओगे इसमें, ठीक है। तो अगर डायरेक्ट दिख रहा है तो डायरेक्ट करेंगे और अगर डायरेक्ट नहीं दिख रहा है तो आरएस लगाएंगे, ठीक है। तो ये दोनों आपस में क्या हो गए, एनेंशियोमर हो गए। अब बात आती है अगर दो कायरल आ गए तो, ठीक है, अगर दो कायरल आ गए तो अब आपके आंसर तीन हो जाएंगे, आइडेंटिकल, डायस्टीरियोमर और एनेंशियोमर, ठीक है। डायस्टीरियोमर क्या होते हैं ये तो मैं बता चुका हूं। डायस्टीरियोमर क्या होते हैं, ऐसे कंपाउंड जो मिरर इमेज ना हो, not mirror images, not mirror images. बेटा ज्योमेट्रिकल आइसोमर को भी डायस्टीरियोमर कहा जाता है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर को बोलते हैं ज्योमेट्रिकल डायस्टीरियोमर, ठीक है। ये वाले आपके ऑप्टिकल डायस्टीरियोमर की बात कर रहा हूं मैं। आइडेंटिकल की बात तो सेम है, देखो आइडेंटिकल सेम कंपाउंड। अब मेरे पास दो कायरल कार्बन आ गए, यहां तुमने आर आर का आर आर कर दिया, मतलब सेम कर दिया, तो आइडेंटिकल है, ठीक है। तो मैं ऐसे लिख देता हूं सेम कॉन्फ़िगरेशन, आर एस निकाला, सेम कॉन्फ़िगरेशन तो आइडेंटिकल, ठीक है। और यहां मैं बोल देता हूं कि opposite configuration, opposite configuration of both chiral carbon, क्योंकि दो कायरल की बात हो रही है ना, दोनों कायरल कार्बन के अपोजिट हो जाए तो एनेंशियोमर, ठीक। डायस्टीरियोमर में मिरर इमेज तब नहीं बनेगी जब वन कॉन्फ़िगरेशन सेम और सेकंड कॉन्फ़िगरेशन अपोजिट हो जाए, है ना। जैसे मान लो आर का आर आ रहा है और एक जगह आर आ जाए दूसरी जगह एस आ जाए, एक सेम और एक अलग होगा तो मिरर इमेज नहीं आएगा, है ना। तो एक सेम कॉन्फ़िगरेशन रहेगा, अपोजिट कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। और अगर आंखों से देखकर समझ आ रहा है तो अच्छी बात है, इससे बेहतरीन क्या चीज है। मान लो तुमको ऐसा दिख रहा है, एक ये लिखा है और एक ये लिखा है, दो कायरल कार्बन की बात आ गई, देखो जरा दो कायरल कार्बन दिख रहे हैं ना। अब जरा गौर से देखो, क्या ये मिरर इमेज है, क्या ये मिरर इमेज है, बताओ, बोलो भाई, क्या ये मिरर इमेज है, बोलो क्या ये मिरर इमेज है? नहीं है ना। कहां से? यहां दोनों OH राइट साइड है, यहां एक OH राइट एक लेफ्ट है, कहां से मिरर इमेज आ गया दादा? मिरर इमेज है ही नहीं, तो ये क्या हो गया, डायस्टीरियोमर हो गए। तो आंखों से दिख रहा है तो अच्छी बात है, नहीं तो ठीक है।
आगे चलते हैं, रेसमिक मिक्सचर के बारे में बात कर लेते हैं। रेसमिक मिक्सचर इक्विमोलर मिक्सचर होता है ये किसका, एनेंशियोमर का, ठीक है, और optically inactive due to external compensation, मतलब जैसे डी अगर कोई है तो उसका मिरर इमेज एल होगा, और डी प्लस एल को हम मिला जुला के क्या बोलेंगे, आर एम बोलेंगे, रेसमिक मिक्सचर, है ना। और आर एम का थीटा क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि अगर डी का थीटा पॉजिटिव में है, मान लो प्लस थर्टी है, तो एल का थीटा माइनस थर्टी होगा और नेट थीटा जो हो जाएगा वो जीरो। तो दो अलग-अलग कंपाउंड के मिक्स करने से, उनके रोटेशन को मिक्स करने से नेट रोटेशन जीरो आ रहा है, ठीक है, ठीक है। जैसे एक सवाल देख लो, मान लो ये लिखा है H O H C two H five, ठीक है, और एक लिखा है इसका मिरर इमेज, तो ये आपस में क्या कहलाएगा, इनका मिक्सचर। इंडिविजुअल कंपाउंड तो एक्टिव है, क्यों, कुछ ना कुछ थीटा है, इंडिविजुअल कंपाउंड एक्टिव है, ये भी एक्टिव ये भी एक्टिव, तो एनेंशियोमर्स इंडिविजुअली एक्टिव होते हैं, लेकिन उनको जब मिला देते हो रेसमिक मिक्सचर बनता है तो वो इनएक्टिव होता है, ठीक है। रिजोल्यूशन क्या होता है, separation of R M into enantiomer, मतलब अगर मैं इसको आर एम बोल रहा हूं, ठीक है, ये आपका आर एम हो गया, तो इन दोनों कंपाउंड को अलग-अलग करना उसको हम रेजोल्यूशन बोलते हैं। तो किसी भी प्रोसेस के थ्रू इनको अलग करना, मान लो ये डी है और ये एल है, ठीक है, तो डी को अलग करना, एल को अलग करना, इसका नाम होता है रेजोल्यूशन। इन दोनों को मिक्सचर को बोलते हैं अपन आर एम, इनको सेपरेट करने को बोलते हैं रेजोल्यूशन, ठीक है। डेफिनेशन वाले हैं, कुछ थ्योरेटिकल सवाल अगर पूछ ले तो पूछ सकते हैं। मेसो कंपाउंड की बात कर लेते हैं, क्या होता है मेसो कंपाउंड में, क्या होता है, दो या दो से ज्यादा कायरल कार्बन, लेकिन आपके सिलेबस में दो वाला है, ठीक है, दो कायरल कार्बन और सिमेट्री होगी, ठीक है, तो ये मेसो होते हैं। और optically inactive due to internal compensation. देखो आरएम ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है दो अलग-अलग कंपाउंड के कैंसिलेशन की वजह से। ऑप्टिकल रोटेशन कैंसिलेशन किसका होता है, दो अलग-अलग कंपाउंड का होता है आरएम में, पीछे जो पढ़ा एक्सटर्नल कंपनसेशन। इंटरनल में क्या होता है, एक एग्जांपल से समझा रहा हूं। मान लीजिए मेरे पास ये लिखा हुआ है H O H, H O H C H three, ठीक है। अब देखो जरा, एक ये कायरल है, एक ये कायरल, दो कायरल हो गए, तो कायरल कार्बन दो होने चाहिए या दो से ज्यादा, लेकिन आपके सिलेबस में दो वाला आएगा, ठीक। तो कायरल कार्बन दो हो गए, सिमेट्री चेक करेंगे, बिल्कुल मिल गई सिमेट्री, यानी कि हम बोलेंगे मेसो है। अब जैसे मान लीजिए इस कायरल की वजह से थीटा आपका प्लस थर्टी है, तो इसकी वजह से थीटा आपका माइनस थर्टी है, तो नेट थीटा जो है वो जीरो है। और ये एक ही कंपाउंड के अंदर खेल चल रहा है ना, इसलिए इसको इंटरनल कंपनसेशन बोला है, एक ही कंपाउंड के अंदर, अलग से कोई कंपाउंड नहीं है। आरएम में अलग से कंपाउंड था, दो कंपाउंड अलग-अलग थे, ठीक है, दो कंपाउंड अलग-अलग थे आरएम में, तो वो एक्सटर्नल कंपनसेशन की वजह से रेसमिक मिक्सचर ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है, और मेसो वाला इंटरनल कंपनसेशन की वजह से ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है।
डीएल क्या है? ये फैमिलीज को बताने के लिए बनाया गया था और यूजुअली कार्बोहाइड्रेट और अमीनो एसिड में बताया जाता है, इनको रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन बोलते हैं। कैपिटल डी कैपिटल एल का स्मॉल डी स्मॉल एल से कोई लेना देना नहीं है, ये सिर्फ फैमिली है। कैपिटल डी में क्या होता है, ठीक है, हाईएस्ट ऑक्सीडाइज ग्रुप ऊपर रखते हैं और यूजुअली कार्बोहाइड्रेट में सीएचओ होता है। अगर OH तुम्हारा राइट साइड है तो ये कैपिटल डी फैमिली कहलाती है, ठीक है। अगर OH लेफ्ट साइड है तो कैपिटल एल। और आपके सिलेबस में जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं वो सारे के सारे कैपिटल डी फैमिली के आप पढ़ा करते हो, जो कि हम अभी कार्बोहाइड्रेट वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी जस्ट आइडिया दे दिया, OH राइट साइड तो डी और OH लेफ्ट साइड तो एल, ऊपर CHO और नीचे CH2H होना चाहिए। और कभी अगर एक से ज्यादा कायरल कार्बन आ जाए तो लास्ट कायरल कार्बन से चेक करते हैं कि डी है कि एल है, ठीक है। एपीमर्स क्या होते हैं? ये डायस्टेरोमर होते हैं, जहां पर कोई भी एक पोजीशन पर डिफरेंस आ जाता है। ये भी हम कार्बोहाइड्रेट में देखेंगे जब मैं आपको बनाना सिखाऊंगा। अभी अभी मैं बस लिख देता हूं, ग्लूकोज और मनोज आपस में एपीमर हैं। जैसे ये ग्लूकोज का स्ट्रक्चर होता है, H O H, H O H, O H H और एच ओ एच, ये ग्लूकोज है। मैं यहां पर चेंज कर दूं तो ये मनोज हो जाएगा। तो आप देखो सारी की सारी कहानी सेम है, सिर्फ एक जगह अंतर आ रहा है। पूरे स्ट्रक्चर में अंतर ढूंढो जरा, पूरे स्ट्रक्चर में अंतर ढूंढो, आपको कहां अंतर मिलेगा पता है? आपको डिफरेंस मिलेगा यहां पर। और ये वन ये टू है, ये वन ये टू है, तो सेकंड वाले कार्बन पर चेंज आ रहा है। तो हम बोलेंगे इसका नाम ग्लूकोज है, ठीक है, इसका नाम मनोज है, और ग्लूकोज मनोज आपस में क्या है? एपीमर। और कौन से एपीमर है? मैं बोलूंगा glucose and mannose are C two epimer, क्योंकि सेकंड वाले कार्बन पर चेंज आ रहा है। और एपीमर्स डायस्टेरोमर होते हैं, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, ठीक है, एपीमर्स डायस्टेरोमर होते हैं, एकदम सही बात है, ठीक है, डन है। एनोमर्स की बात करें तो ये मैं अभी आपको बनाना सिखाऊंगा, अभी मैं लिख रहा हूं अल्फा एंड बीटा, जो ग्लूकोज के दो फॉर्म होते हैं जिसको बोलते हैं अल्फा डी प्लस ग्लूकोपायरेनोज, ठीक है, और ये होता है beta D minus, sorry beta D plus, alpha D plus और बीटा डी प्लस ग्लूकोपायरेनोज, एक अल्फा फॉर्म और एक बीटा फॉर्म, ये आपस में एनोमर्स होते हैं और इनको बोलते हैं सी वन एनोमर्स। अभी हम बायोमोलिक्यूल में जब इनके स्ट्रक्चर बनाएंगे तो आपको और क्लैरिटी आ जाएगी, पता है तो अच्छी बात है।
ऑप्टिकल isomerism के स्पेशल केस होते हैं, उसको देख लो जरा, ठीक, ध्यान से देखना। इवन नंबर की क्यूमुलिन हो, स्पाइरो हो या फिर क्यूमुलिन प्लस स्पाइरो। जैसे मान लीजिए मेरे पास दो डबल बॉन्ड मैंने लगा दिए यहाँ पर लगातार, तो दो डबल बॉन्ड होते हैं तो यहाँ पर बॉन्ड अलग-अलग प्लेन में होते हैं, यहाँ डैश कर दूँ, यहाँ डार्क कर दूँ, ये बोर्ड के प्लेन में है, ये अंदर है, ये बाहर है। तो अगर मैं यहाँ पर चेक करना चाहूँ तो सेम वही करूँगा, क्या एक ही कार्बन पे दोनों ग्रुप डिफरेंट होने चाहिए, तभी यहाँ पर सिमेट्री नहीं मिलेगी। अगर ये दोनों ग्रुप सेम हो गए तो मेरे को ये सिमेट्री मिल जाती, ठीक है। तो अगर मैंने ऐसे कर दिया तो प्लेन ऑफ सिमेट्री इसमें नहीं है। सेंटर ऑफ सिमेट्री तो चेक करनी नहीं है, क्यों, अलग-अलग प्लेन है, ये प्लेन ऐसा है और ये प्लेन ऐसा है, एक अंदर एक बाहर है, है ना, तो कॉस तो देखने की जरूरत ही नहीं है। पॉस नहीं होगी तो ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा, और पॉस कब नहीं होगी, जब ये दोनों ग्रुप क्या होंगे, डिफरेंट, ठीक है, जब ये दोनों ग्रुप क्या होंगे, डिफरेंट, तभी पॉस नहीं होगी। तो दो लगातार डबल बॉन्ड आ जाए या फिर एक डबल आ जाए, ठीक है, और एक रिंग आ जाए ऐसी, ठीक, तो भी आप देख लेना यहाँ डैश में और ये डार्क में कर दूँ मैं, तो भी यहाँ डिफरेंट ग्रुप होने चाहिए। अगर मेरे पास दो रिंग आ जाए तो भी ये वाले प्लेन में कर दूँ और इसको अंदर इसको बाहर कर दूँ, ठीक है, तो डिफरेंट ग्रुप आपके अटैच होने चाहिए, तभी ऑप्टिकली एक्टिविटी आएगी, ठीक है। अगर पॉज नहीं होगा तो ऑप्टिकली एक्टिव। एक केस और है बाइफिनाइल का। बाइफिनाइल में क्या होता है, यहाँ पर ऑर्थो पर ग्रुप होने चाहिए, ठीक है, बाइफिनाइल्स में ऑर्थो पर ग्रुप होनी चाहिए बल्कि, जैसे यहाँ मैंने ए लगा दिया, यहाँ बी लगा दिया, यहाँ एक्स लगा दिया, यहाँ वाई लगा दिया, और ये जो ए बी एक्स वाई है ना, ये होने चाहिए बल्कि। सर बल्कि क्या क्या दिखेंगे आपको, NO2 दिख सकता है, COH दिख सकता है, SO3H दिख सकता है, हेलोजन में Cl, Br, I दिख सकते हैं, ठीक है, अल्काइल दिख सकता है, ये सब बल्कि दिख सकते हैं आपको यहाँ। और ये चारों पोजीशन पर बल्कि चाहिए। और यहाँ भी वही कंडीशन है, क्या ए बी के बराबर नहीं होना चाहिए और एक्स और वाई सेम नहीं होने चाहिए, ये ग्रुप अलग होने चाहिए। अगर सेम हो गए तो सिमेट्री आ जाएगी। तो ये ग्रुप क्या होनी चाहिए, सेम। ए एक्स हो सकता है, बी वाई हो सकता है, लेकिन ए बी नहीं हो सकता और एक्स वाई नहीं हो सकता, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। और ये सवाल आ चुका है 2016 में neet में, ठीक है, जिसको लग रहा है कि नहीं सर ये तो कुछ अलग ही है, 2016 में एक सवाल आ चुका है इसमें। आगे बढ़ते हैं, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कन्फर्मर्स के बारे में, देख लो आप, फिर उसके बाद सवाल कर लेंगे अपन, ठीक है। कन्फर्मर्स के बारे में देख लेते हैं, फिर अपन सवाल कर लेंगे। कन्फर्मर्स कैसे जनरेट होते हैं? फ्री रोटेशन की वजह से जनरेट होते हैं, arises due to free rotation around sigma bond. आप जानते हो सिग्मा बॉन्ड के अराउंड फ्री रोटेशन होती है। इनफाइनाइट कन्फर्मर्स होते हैं, ये आपको पता है, ठीक है, क्योंकि आप रोटेशन कितना भी कर सकते हो। जैसे इथेन के अगर कन्फर्मर के बारे में बात करूँ तो इथेन होता है C S three C S three, इसको लिखूँगा मैं वन, इसको टू, ठीक है, ध्यान से देखना कैसे बनाना है वो समझ लो।
वन वाला कार्बन डॉट से बनाएँगे, सेकंड वाला कार्बन राउंड से बनाएँगे, डॉट वाले पर तीन एच होंगे, राउंड वाले पे भी तीन एच होंगे। मैं यहाँ लिखूँगा एच एच एच, राउंड वाले पे मैं लिखूँगा, देखो मैं ऐसे बना सकता हूँ एच एच और एच, ध्यान से देखिएगा। अब अगर मैं इसको 60 डिग्री घुमा दूँ, ध्यान से देखना, अगर मैंने 60 डिग्री राउंड को पकड़ के घुमा दिया तो मेरे को ऐसा नजर आएगा, देखो ऐसा दिखेगा मुझको, सही बात है। तो ये एंगल कितना है, जीरो, ये कितना है लगभग 60 और ये लगभग जीरो है, ठीक है। जीरो वाले का नाम होता है इक्लिप्स्ड फॉर्म और इसका होता है स्टैगर्ड फॉर्म, ठीक है। इसको इक्लिप्स्ड, इसको स्टैगर्ड, ये दो इसके नाम होते हैं, ठीक। अब अगर मैं आपसे बोलूं, अब अगर मैं आपसे बोलूं स्टैगर्ड और इक्लिप्स में कौन स्टेबल है, तो अगर मैं स्टेबिलिटी के बारे में बोलूँगा, स्टेबिलिटी के बारे में बोलूँगा तो मुझे ये देखना है कि ये बॉन्ड पेयर के बीच का रिपल्सन कम से कम होना चाहिए, है ना। तो यहाँ रिपल्सन ज्यादा, यहाँ कम है, तो स्टैगर्ड ज्यादा है किससे, इक्लिप्स से। और इनके सबके बीच के स्ट्रक्चर जो होते हैं उनको क्या बोलते हैं, स्क्यू फॉर्म, ठीक है। स्टैगर्ड और इक्लिप्स के बीच वालों को स्क्यू फॉर्म बोलते हैं, ठीक है। स्टेबिलिटी इसकी ज्यादा इससे, तो एनर्जी बताओ किसकी ज्यादा होगी, स्टेबिलिटी का उल्टा कर देंगे इसमें, तो एनर्जी इक्लिप्स की ज्यादा होगी। तो ये दो फॉर्म होते हैं इथेन के, ठीक है। अब अगर मान लो मुझे ब्यूटेन का बताना है तो ब्यूटेन में क्या करूँगा मैं, देखो C H three, C H two, C H two, C H three, ये वन और ये टू। अब देखो वन पे मिथाइल लगा है, टू पे भी मिथाइल लगा है, दो एच दो एच, तो मैं कैसे बनाऊँगा, ध्यान से देखना। मिथाइल, यहाँ डैश पे मिथाइल, यहाँ एच और यहाँ एच, सही बात है। तो मैंने ये बना दिया जहाँ मिथाइल मिथाइल जीरो डिग्री है, तो इसको बोलते हैं अपन फुली इक्लिप्स्ड, फुली इक्लिप्स्ड इसका नाम है, मिथाइल मिथाइल जीरो डिग्री पे। अब मैं अगर सिक्सटी डिग्री घुमा दूँगा तो मेरे को कैसा दिखेगा, मिथाइल यहाँ आ गया, ये कितना हो गया सिक्सटी डिग्री। अब अगर मैं फिर से सिक्सटी घुमा दूँगा तो ऐसा दिखेगा, मिथाइल एच एच, यहाँ मिथाइल, इधर एच और इधर एच। फिर से सिक्सटी डिग्री घुमा दूँगा तो M E M E H H, ऐसा आएगा, सही है। अब देखो जरा, ये फुली इक्लिप्स्ड है, ये फॉर्म स्टैगर्ड का सिक्सटी डिग्री पर गॉची बोलते हैं इसको। ये है पार्शियली इक्लिप्स्ड, जीरो डिग्री एंगल वाला है।
और ये है अपोजिट एमई एमई तो एंटी, स्टैगर्ड का फॉर्म है। कौन सबसे ज्यादा स्टेबल होगा? अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूँ, आंटी सबसे ज्यादा स्टेबल, उसके बाद गॉची, क्यों? स्टैगर्ड के फॉर्म है, फिर पार्शियली इक्लिप्स्ड और लास्ट में फुली इक्लिप्स्ड। एनर्जी का ऑर्डर इसका उल्टा कर देना, ठीक है, क्लियर है, यही आएगा। चलिए बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर बात आती है टॉर्सनल और वैन डर वाल स्ट्रेन क्या होती है, इसका डेफिनेशन क्या होता है वो देखो। टॉर्सनल स्ट्रेन होती है अगर कार्बन सिंगल बॉन्ड एच, यानी कि अगर sigma bond, sigma bond pair के बीच का रिपल्सन है, सिग्मा बॉन्ड पेयर के बीच का रिपल्सन है तो उसको बोलते हैं टॉर्सनल, ठीक है। तो जैसे इथेन की बात करें तो उसमें सिर्फ टॉर्सनल स्ट्रेन लगती है। वैन डर वाल स्ट्रेन कहां लगता है? जैसे अगर मैं बोलूं बल्कि ग्रुप रिपल्सन है ना, बल्कि ग्रुप के बीच के रिपल्सन को बोलते हैं वैन डर वाल स्ट्रेन, ठीक है। तो अगर मैं ब्यूटेन की बात करूं तो ब्यूटेन में टॉर्सनल और वैन डर वाल दोनों लगती है, क्योंकि बल्कि ग्रुप भी एम ई एम ई और बॉन्ड पेयर तो है ही, लेकिन इथेन में सिर्फ टॉर्सनल लगती है, ठीक है। गॉच इफेक्ट, गॉच इफेक्ट क्या होता है कि अगर मैं स्टेबिलिटी का ऑर्डर बोलूं तो गॉच एंटी पार्शियली फुली ये हो जाता है कब? When hydrogen bonding is present, इसको गॉच इफेक्ट बोलते हैं। हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट होगा, अगर हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट हो रहा है तो हम बोल देंगे गॉच वाला ज्यादा स्टेबल है, ठीक है। अगर हाइड्रोजन बॉन्ड प्रेजेंट है तो गॉच वाला ज्यादा स्टेबल है। एग्जांपल देखो जरा, अगर मैं एग्जांपल की बात करूँ, मान लीजिए मैंने यहाँ लगा दिया एफ, यहाँ ओ एच, यहाँ एच, यहाँ एच, इधर एच और इधर एच, देखो इन दोनों के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ गई तो ये गॉच वाला सबसे ज्यादा स्टेबल हो जाता है, ठीक है। तो गॉच फॉर्म कब स्टेबल होगा? जब हाइड्रोजन बॉन्डिंग आ जाएगी। अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं है तब आप जानते हो रिपल्सन से करेंगे, एंटी वाला ज्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। साइक्लोहेक्सेन के कन्फर्मर की बात करें तो चार होते हैं, एक होता है चेयर, एक होता है ट्विस्ट बोट, एक होता है बोट और एक हाफ चेयर। चेयर फॉर्म ऐसा दिखता है, ट्विस्ट बोट ऐसा दिखता है, बोट ऐसा दिखता है, हाफ चेयर ऐसा दिखता है। स्टेबिलिटी की बात करें तो यही लिखा है चेयर, ट्विस्ट बोट, बोट और हाफ चेयर, ये स्टेबिलिटी की बात हो गई।
और जिसमें से ट्विस्ट बोर्ड जो है ये ऑप्टिकली एक्टिव होता है, ऑप्टिकली एक्टिव है, प्लेन ऑफ सिमेट्री इसमें नहीं होती है, ठीक है। तो ये कहानी थी। अब हम बात करेंगे सवालों की। तो सवालों का सिलसिला स्टार्ट कर रहे हैं, एक मिनट में आपसे बन जाना चाहिए। जितना आपने पूरी थ्योरी रिवाइज करी, कृपा करके ट्राई करें कि एक भी सवाल आपका गलत ना हो, P Y Q, C Y Q सारे जितने हैं, ठीक है। मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि ये सारे के सारे सवाल जो आने वाले हैं, काफी सवाल हैं isomerism के, सारे सही होने चाहिए। बताएँ जरा, पहला सवाल आपके सामने, बोलो भाई, पहला क्वेश्चन आपके सामने, बोलो, करो ट्राई। क्या आ रहा है, क्या लग रहा है? The compound which shows metamerism is, बताओ मेटामेरिज्म कौन शो करेगा? C three H eight O, C three H six O, C four H ten O, C five H twelve. बेटा सी फोर एच टेन ओ के हमने बनाए भी थे, क्योंकि ये ईथर बन जाएगा ना इसका। आप बोलोगे सर ये नहीं कर सकता क्या सी थ्री एच एट ओ? बेटा तीन कार्बन का अगर ईथर सोचोगे, तुम इसको उठा के यहाँ लगाओगे तब भी तो ये सेम आ गया, ये थोड़ी कोई मेटामर है, है ना? चार कार्बन के मेटामर हो सकते हैं, तीन तीन मेटामर हमने बनाए थे अभी, ठीक है। अगला सवाल, with respect to the conformer of ethane which of the following statement is true? बताओ। इथेन के कन्फर्मर आपने देखे, एक स्टैगर्ड और एक इक्लिप्स, ठीक है, उसके लिए बताना है। बोलो भाई, बोलो बोलो। Bond angle changes but bond length remain same, bond angle and bond length change, bond angle and bond length remain same और bond angle remain same but bond length changes. बेटा दोनों ही सेम होगी, बॉन्ड एंगल और बॉन्ड लेंथ का कोई फर्क ही नहीं पड़ता। डाईहेड्रल एंगल चेंज होता है, ठीक है, डाईहेड्रल एंगल जो होता है ना, जो थीटा था वो डाईहेड्रल एंगल बोलते हैं उसको, तो डाईहेड्रल एंगल चेंज होता है, बॉन्ड एंगल और बॉन्ड लेंथ थोड़ी चेंज होता है। डाईहेड्रल एंगल थीटा जीरो सिक्सटी वो तो डाईहेड्रल है, वो डॉट वाले सी एच बॉन्ड और राउंड वाले सी एच बॉन्ड के बीच का एंगल है, दोनों अलग अलग कार्बन के बीच का है ना, तो एक ही कार्बन के बीच के एंगल थोड़ी चेंज होता है, बॉन्ड एंगल सेम और बॉन्ड लेंथ सेम होती है। अगला, which among the given molecule can exhibit tautomerism? कौन टॉटोमेरिज्म एग्जिबिट कर सकता है इनमें से मुझे बताओ। चेक करें जरा, अल्फा कार्बन sp3 होना चाहिए, और इसमें एक बड़ी स्पेशल सी बात है जो तुम्हें पता होनी चाहिए, बताओ, बोलो।
बोलो भाई, कौन सा मॉलिक्यूल टॉटोमेरिज्म एग्जिबिट करेगा? अगर मैं इसके लिए देखूं तो आपको लगेगा सर ये sp3 है, जी हाँ, और सर इसके पास H भी है, ओहो, लेकिन ये नहीं पार्टिसिपेट करेगा। यहां लगता है ब्रेड रूल। ब्रेड रूल ये कहता है, ब्रेड रूल सुन लो जरा एक बार, ब्रेड रूल ये कहता है कि ब्रिज हेडेड पोजीशन पर sp2 hybridisation नहीं हो सकता, प्लेनरिटी नहीं हो सकती, है ना, sp2 या प्लेनरिटी नहीं हो सकती। ये तो sp3 आ गया यहां पर, फिर भी ये पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि अगर इसका इनॉल बनता तो यहां डबल आ जाता, और डबल आता तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। सिमिलरली ये वाला भी नहीं करेगा, इसके लिए यहां से हो जाएगा। ये थोड़ी ब्रिज है, ये तो नॉर्मल अपना कार्बन भाई, ओ कार्बन भैया, हाँ ये तो नॉर्मल कार्बन है अपना, ब्रिज थोड़ी है। क्या बात है, बहुत बढ़िया, ओनली थ्री, ये आ जाएगा आंसर, है ना, क्लियर है। ब्रेड रूल ये कहता है, फिर सुन लो जिसको नहीं पता, ब्रिज हेडेड पर sp2 exist नहीं करता। अगर इनॉल बनाते तो डबल बॉन्ड आता, डबल बॉन्ड आता sp2 होता, sp2 चाहिए ही नहीं है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, the correct statement regarding the comparison of staggered and eclipse conformer of ethane. बताओ, चारों ऑप्शन को ध्यान से पढ़ोगे आंसर आ जाएगा। बोलो भाई, बोलो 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 बोलो, क्या लग रहा है? बोल दो फटाफट से। The staggered conformer of ethane is less stable than eclipsed conformer because staggered conformer has torsional strain. बेटा स्टैगर्ड कन्फर्मर स्टेबल है, टॉर्सनल स्ट्रेन की बातें चल रही है इसमें, गलत बात है, तो ये तो गलत हो गया भाई। स्टेबल है तो टॉर्सनल स्ट्रेन कहां से होगी इसमें? इक्लिप्स में होगी torsional strain. The eclipse conformer of ethane is more stable, ये तो एकदम महागलत है। The eclipse conformer of ethane is, अरे हाय क्या बात कर रहे हो uncle. The staggered conformer of ethane is more stable than eclipse conformer because staggered has no torsional strain. बिल्कुल सही बात है, स्टेबल पोजीशन पे है भाई वो। मिनिमम रिपल्सन, मिनिमम रिपल्सन है उनका स्टैगर्ड का, ठीक है, डी आ जाएगा आंसर। अगला सवाल, give Soher's representation of the following compound. बताओ जरा सोहर्स कैसे करोगे? एम्स 2016 का है, ठीक। सोहर्स कैसे किया जाएगा बताओ? या तो ये तरीका है कि पूरा सोहर्स बनाना आना चाहिए, बिना सोहर्स बनाए हुए भी बता सकता हूं। देखो जरा, क्या आपको दिख रहा है कि ये मेजो है?
है ना, थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। क्या ये दिख रहा है मेजो? मेजो दिख रहा है ना, ठीक है। अगर मुझे मेजो बनाना है तो मुझे चेक करना होगा वाई वाई बना के। क्या मुझे वाई वाई बनाना है? वाई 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 वाई, इसका वाई बनाएँगे और ये ट्राई करेंगे कि मिथाइल नीचे रहे, ठीक है, ताकि हम कंपेयर करा पाए। तो यहाँ तो मिथाइल नीचे वाई बना हुआ, देखो कितना प्यारा वाई बना है। इसको बना लो वाई, इसको वाई बनाओगे तो घुमाओगे, घुमाओ जरा, घुमा के जब वाई बनाओगे तो ये वाला नीचे आएगा तो ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, तो इसका वाई तुमको ऐसा दिखेगा। पीछे वाला वाई तो पहले ही बना था, एच ओ एच मिथाइल था ये, ठीक है। इसको मैं घुमा के अगर यहाँ लाऊँगा, इसको यहाँ लाऊँगा इस जगह पे, तो ये यहाँ, ये यहाँ आ जाएगा, तो एच इधर आ जाएगा, ओ एच इधर आ जाएगा और एम ई। क्या दोनों वाई सेम है? क्या दोनों वाई सेम है? क्या दोनों वाई सेम है? चेक करो। इसको मैंने घुमा लिया ना, फ्री रोटेशन होता है, तो इसको जब मैंने घुमाया तो सी एच थ्री यहाँ आया इस जगह पर, तो एच यहाँ आएगा, ओ एच यहाँ आएगा, है ना, ठीक है। और उल्टे वाई से सीधे वाई की तरफ जाओगे तो ग्रुप अपोजिट साइड आ जाएँगे ना, दिख रहा है साफ साफ। क्या ये दोनों वाई सेम है? सेम है यानी कि मेजो हो गए, देखो मेजो हो गए ना, सेम सेम दिख रहे हैं, इसके सामने ये, इसके सामने ये, इसके सामने ये, यही तो है। और चेक करके दिखा देता हूँ। अगर मैं इसको बनाता, अगर पीछे वाला वाई तो साफ साफ दिख रहा है, इसको मैं अगर वाई बनाऊँ तो मुझे कैसा दिखेगा, मिथाइल यहाँ आएगा तो ये डायगोनली अपोजिट आ जाता है, ओ एच यहाँ जाएगा और एच यहाँ जाएगा। घुमा के देख लो, ये एच, ये ओ एच, ये एम ई। गौर से देखो, इसके सामने ये आ रहा है, इसके सामने ये आ रहा है, इसके सामने ये, दोनों वाई सेम नहीं है, यानी कि सेकंड गलत हो गया, फर्स्ट आ रहा है ना। अगला देखो जरा, इस वाले को थोड़ा सा घुमाओ, थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा घुमाओ जरा इसको, थोड़ा सा इधर ऐसे, तो एच यहाँ, ओ एच यहाँ, मिथाइल यहाँ, ऐसे जाएगा ना। इसको ऐसे घुमाओ तो ओ एच यहाँ, एच यहाँ, मिथाइल यहाँ, ये दोनों सेम वाई नहीं है। देखो ना, यहाँ O H left H right है, यहाँ H left O H right है। अगला देखो जरा, थोड़ा सा ना, थोड़ा सा एमीन, एमीन ही चले आओ ना, थोड़ा सा घुमाओ, ओ एच यहाँ जाएगा, एच यहाँ जाएगा, ठीक। इसको उल्टा घुमा थोड़ा सा, उल्टा सीधा कैसे भी घुमा सकते हो, लेकिन वाई बनाना, मिथाइल नीचे, यहाँ ओ एच आएगा, यहाँ एच, ये अलग अलग, ये गलत हो गया, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो मुझे क्या करना, सीधे सीधे वाई बनाने हैं, और अगर ये वाई पर यहाँ जो लगा है वही यहाँ लगा हो, यहाँ जो लगा है वही यहाँ लगाओ, यहाँ जो लगा है वही यहाँ लगाओ। जैसे यहाँ ए मान लें, यहाँ ए हो, यहाँ बी, यहाँ भी, तभी तो मैं सेम बोलूँगा, और यहाँ वाई बोल दो, मतलब वाई तो खैर पहले से ही चल रहा है मामला, जेड बोल दो ऐसा, ठीक है। तो ऐसा सेम होना चाहिए, तब तो मेजो कहलाएगा, ठीक है।
अगला सवाल, which of the following pair of compounds are not positional isomers? बताओ कौन से पोजीशन आइसोमर इसमें नहीं है? A B C D, A B C D, बोलो भाई कौन से पोजीशन आइसोमर नहीं है? बोलो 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 बोलो, क्या लग रहा है? साफ साफ दिख रहा है, ये फंक्शनल ग्रुप लगे हैं भाई, ये अल्कोहल है, ईथर है, यही वाला नहीं है। यहां देख लो पोजीशन चेंज हो गई ऑक्सीजन की, ठीक, यहां मिथाइल की पोजीशन चेंज हो गई, क्रीसॉल है, ये ऑर्थोक्रीसॉल है, ये मेटाक्रीसॉल है, तो बी आ जाएगा आंसर, है ना, फंक्शनल है ये। अगला सवाल, the least stable conformer of N butane is fully eclipse. बताओ least stable conformer of N butane fully eclipse होता है क्या? बोलो, लीस्ट स्टेबल फुली इक्लिप्स है क्या? सोचो, बोलो। ब्यूटेन का फुली इक्लिप्स होता है, बिल्कुल सही बात है, असर्शन करेक्ट है। The repulsion between both the methyl group increases, the steric strain in fully eclipse conformer of N butene, एकदम सही है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, क्योंकि फुली इक्लिप्स में दोनों मिथाइल का डाइहेड्रल एंगल जीरो होता है, देखिए है ना, ये लगभग जीरो के बराबर है, तो ये मिथाइल अगर आ गए तो इसमें स्टेरिक स्ट्रेन आ जाएगी। स्टेरिक स्ट्रेन मतलब वांडरवाल स्ट्रेन का ही नाम है, ठीक है, वांडरवाल स्ट्रेन को ही स्टेरिक बोलते हैं, ठीक है। अगला सवाल, which of the following is isomer of benzene? बोलो, which of the following is isomer of benzene? Benzene का आइसोमर क्या है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होना चाहिए, स्ट्रक्चर डिफरेंट हो, उसको हम आइसोमर बोलते हैं। बोलो, एक बच्चा कह रहा है असर्शन पीछे से फिर से बता दो। Least stable conformer of N butane is fully eclipse, यही तो होता है, और कौन सा होता है? लीस्ट स्टेबल पूछा है, लीस्ट स्टेबल, एनर्जी वाला नहीं। चलिए बताइए, ऑल ऑफ these बोल दूं क्यों? देखो जरा, आइसोमर चाहिए बेंजीन का, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आप जानते हैं सी सिक्स एच सिक्स है सबका, और बस स्ट्रक्चर अलग अलग है, साफ साफ दिख रहा है, ऑल ऑफ these आ जाएगा। चलिए भाई, alkyl halide can exhibit functional isomerism, बताओ बेटा। आईयूपीएसी और isomerism का यूजुअली एक सवाल, एक सवाल बन सकता है, है ना, और एक सवाल के लिए जितना अपन ने किया उन्हीं में से कोई ना कोई दिखेगा आपको, है ना। बोलो भाई, बताएं। Alkyl halide can exhibit functional isomerism. Functional isomers are structural isomers that have the same molecular formula but have different functional group. सही बात है, लेकिन ये मामला गड़बड़ हो गया, alkyl halide functional isomerism exhibit नहीं कर पाएगा, तो असर्शन ए वाला तो गलत है और रीजन सही है। भाई हेलो एल्केन या अल्काइल हैलाइड फंक्शनल कैसे दिखाएगा? क्योंकि अगर तुमने हेलोजन चेंज करा तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ही चेंज हो गया ना, तो वो फंक्शनल कैसे दिखाएगा? अच्छा एक बात बताओ, जो, जो ए वाले हैं पगले, ए, ए वाले इधर देखो जरा, इधर देखो, ए वाले अल्काइल हैलाइड फंक्शनल isomerism बताओ, अल्काइल हैलाइड का कोई फंक्शनल आइसोमर बताओ, बोलो बोलो, अल्काइल हैलाइड का कोई भी, चलो मान लो ये है, तो क्या इसका फंक्शनल आइसोमर ये होगा? पागल हो गए हो क्या? अल्काइल हैलाइड का फंक्शनल आइसोमर ये थोड़ी होगा, और जैसे तुम हेलोजन चेंज करोगे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला चेंज हो जाएगा।